Welcome everyone, मैं धीरज यादव सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं हमारे एजुकेशनल प्लेटफॉर्म Competition Community पर। तो अगर मैं बात करूं आज के सेशन की, तो आज का सेशन आपका काफी इंपॉर्टेंट और खास होने वाला है। क्यों खास होने वाला है? क्योंकि यहाँ पे आज हम लोग डिस्कस करेंगे सिलॉग्स यानी कि न्याय निगमन। तो syllogism में ऐसा क्या है कि ये सेशन आपका इतना ज्यादा खास होने वाला है, क्योंकि यहाँ पे हम लोग डिस्कस करेंगे either case as well as अगर हम बात करें यहाँ पे ओनली अ फ्यू पर बेस्ड क्वेश्चंस को भी हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो क्या आइदर केस या फिर ओनली अ फ्यू पर बेस्ड जो क्वेश्चंस होते हैं वो आपके SSC के एग्जाम में पूछे जाते हैं? तो अगर बात करें SSC के एग्जाम की, तो अभी तक आपको आइदर केस और ओनली अ फ्यू पर बेस्ड क्वेश्चंस देखने को नहीं मिले हैं। यानी कि अगर आप बात करेंगे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की, तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस अगर आप उठा के देखेंगे तो यहाँ पे आपको ना तो आइदर केस पर बेस्ड क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, ना ही आपका ओनली अ फ्यू पर बेस्ड क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। फिर भी हम लोग यहाँ पे इन क्वेश्चंस को या इन कॉन्सेप्ट्स को क्यों डिस्कस करेंगे, क्योंकि अगर हम बात करें आपके पीएससी के एग्जाम की, तो पीएससी के एग्जाम्स में भी आपके आइदर और पर बेस्ड क्वेश्चंस या फिर अगर हम बात करें आपके ओनली अ फ्यू पर बेस्ड क्वेश्चंस देखने को नहीं मिले थे, लेकिन इस बार के एग्जाम में आपको देखने को मिले। यानी कि अगर हम बात करें पीएससी के एग्जाम में, कहीं ना कहीं अगर हम syllogism टॉपिक की बात करें तो बैंकिंग पर बेस्ड जो आपका पैटर्न होता है उस पैटर्न पर बेस्ड आपको क्वेश्चंस देखने को मिले। तो यहाँ पे हम लोग ओनली अ फ्यू पर बेस्ड कॉन्सेप्ट को भी डिटेल में डिस्कस करेंगे, as well as either case को भी हम लोग यहाँ पे समझेंगे विद logic विद रीजन। पूरे के पूरे कॉन्सेप्ट को हम लोग बिल्कुल डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं, तो आप हमारे साथ बने रहिए सेशन में। और अगर मैं बात करूं प्रीवियस सेशन की, तो प्रीवियस सेशन में ड्यू टू पावर कट आपका कुछ जो रिमेनिंग पार्ट रह गया है, कुछ क्वेश्चन जो आपके रह गए हैं, पहले उसको हम लोग डिस्कस कर लेते हैं और फिर उसके बाद हम लोग स्टार्ट करेंगे यहाँ पे syllogism. तो चलिए देखते हैं प्रीवियस सेशन में आपके कुछ क्वेश्चन रह गए हैं एक दो, उसको हम लोग यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं। तो प्रीवियस सेशन हम लोगों का सीरीज का पार्ट 2 था। अगर सीरीज की बात करें तो मिसलिनियस सीरीज हम लोग डिस्कस कर रहे थे, जहां पे आपका लास्ट क्वेश्चन जो हम लोग डिस्कस कर रहे थे वो आपका था territory, ethanol, action and anatomy. ठीक है, तो अगर हम बात करें यहाँ पे क्वेश्चन की, तो मैंने आप लोगों से कहा था कि आप लोग logic कमेंट करके बताएंगे जिनको भी इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का logic यहाँ पे पता है। ठीक है, तो बात करें अगर हम प्रीवियस क्वेश्चंस की, तो प्रीवियस क्वेश्चंस को भी मैं यहाँ पे डिस्कस कर लेता हूँ ताकि जो भी हमारे साथ यहाँ पे नए व्यूवर्स जुड़े हैं उनको भी इनके लॉजिक्स के बारे में पता चल सके। और अगर आपने प्रीवियस सेशन को नहीं देखा है तो प्रीवियस सेशन आपका आप देख सकते हैं, जो आपका यूट्यूब पर अवेलेबल है, प्लेलिस्ट में आप जाकर के वहाँ पे देख सकते हैं, सीरीज पार्ट 2 के नाम से आपको मिल जाएगा। ठीक है, तो अगर मैं बात करूँ यहाँ पे logic की, तो मैंने कहा कोई भी एक ऐसा वर्ड आपका आंसर हो सकता है इस पर्टिकुलर क्वेश्चन के लिए। जैसा कि आप देख सकते हैं ट्यूबरक्लोसिस, डेस्टिनेशन, स्टैंड और नोरोवायरस। यानी कि अगर आप किसी भी वर्ड को यहाँ पे ध्यान से देखेंगे तो ईच वर्ड में आपका जो स्टार्टिंग के दो लेटर्स हैं वो क्या है, कॉन्जिक्यूटिव लेटर्स हैं इंग्लिश अल्फाबेट के। ठीक है, तो कोई भी ऐसा वर्ड यहाँ पे आंसर हो सकता है जो कि क्या होगा, दो कॉन्जिक्यूटिव लेटर्स के साथ में स्टार्ट होता होगा। इसी प्रकार अगर हम यहाँ पे बात करें अगले क्वेश्चन की, Absent, deaf, efficient, abroad. यानी कि यहाँ पे भी आप देख सकते हैं कि जो भी आपके स्टार्टिंग के दो लेटर्स हैं वो क्या है, कॉन्जिक्यूटिव लेटर्स हैं इंग्लिश अल्फाबेट के। तो कोई भी ऐसा वर्ड इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का आंसर हो सकता है, यानी कि आपको ऑप्शन में से उस पर्टिकुलर वर्ड को चुनना है जिसके स्टार्टिंग के दो क्या होंगे लेटर्स, कॉन्जिक्यूटिव लेटर्स होंगे इंग्लिश अल्फाबेट के, ठीक है। इसी प्रकार अगर हम बात करें यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आपके जो भी वर्ड्स दिए गए हैं उनके भी दो स्टार्टिंग के लेटर्स क्या है, कॉन्जिक्यूटिव लेटर्स हैं, लेकिन यहाँ पे रिवर्स ऑर्डर में है, AB, OP, EF और TU। यानी कि कोई भी ऐसा वर्ड जिसके क्या होंगे, स्टार्टिंग के दो लेटर्स कॉन्जिक्यूटिव तो होंगे लेकिन रिवर्स ऑर्डर में होंगे, वो क्या हो जाएगा, इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का आंसर बन सकता है। तो आपको उस पर्टिकुलर ऑप्शन को क्या कर लेना है, पिक कर लेना है, ठीक है। इसी प्रकार अगर हम बात करें यहाँ पे अगले क्वेश्चन की, तो अगले क्वेश्चन मैंने आपसे कहा था कि अगले क्वेश्चन में आपको logic बताना है और ये क्वेश्चन हम कंप्लीट नहीं कर पाए थे। इसके बाद भी कुछ क्वेश्चंस बचे हुए जिनको हम लोग यहाँ पे आज कंप्लीट करने वाले हैं और इसके बाद हम लोग स्टार्ट करेंगे सिलॉक्स यानी कि न्याय निगमन, ठीक है। तो इस पर्टिकुलर क्वेश्चन के अगर हम logic की बात करें तो मैंने आपको यह भी कहा है कि जितने भी लोगों के लिए नए लॉजिक्स होंगे, जिन लॉजिक्स के साथ में आप फैमिलियर नहीं, कमेंट करके जरूर बताएंगे। और सेशन अगर अच्छा लगता है तो कम से कम लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। सेशन को लाइक या शेयर जरूर करें, ठीक है। चलिए यहाँ पे अगर हम बात करें टेरिटरी की, तो टेरिटरी में आप देखेंगे कि स्टार्टिंग हो रही किससे, टी से। फिर एथेनॉल की बात करें तो यहाँ पे स्टार्टिंग तो ई से हो रही, लेकिन सेकंड एलिमेंट क्या है आपका, टी है। यहाँ पे एक्शन की अगर हम बात करें तो थर्ड एलिमेंट क्या है, टी है। और एनाटॉमी की बात करें तो यहाँ पे फोर्थ एलिमेंट क्या है, टी है। यानी कि अगर हम बात करें यहाँ पे वह वर्ड आपका आंसर हो जाएगा जिसका फिफ्थ लेटर क्या हो जाएगा, टी हो जाएगा। कोई भी ऐसा वर्ड जिसका फिफ्थ लेटर क्या हो जाएगा, टी हो जाएगा, वह पर्टिकुलर वर्ड क्या बनेगा, इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का आंसर बनेगा। तो मिसलिनियस सीरीज में मैंने कहा कि आपको अगर इस प्रकार के क्वेश्चंस एग्जाम में देखने को मिलते हैं तो बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है। आप इन क्वेश्चंस को पढ़ चुके हैं, इस प्रकार के आप लॉजिक्स के साथ में फैमिलियर हो चुके हैं, तो आपको एग्जाम में कोई भी कठिनाई नहीं होने वाली। हालांकि चांसेस बहुत कम होते हैं और मैंने आपको ऑलरेडी जो नंबर पर बेस्ड सीरीज है, अल्फाबेट से रिलेटेड जो भी आपकी सीरीज है या अल्फाबेटिकल एंड मिसलिनियस जो आपकी सीरीज है, उनको बिल्कुल हम लोगों ने डिटेल में यहाँ पर कवर अप किया हुआ है, तो आपको बिल्कुल भी चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। कुछ अन्य प्रकार के प्रश्नों को भी हम लोग डिस्कस कर लेते हैं जो कि रह गए थे। तो जैसे कि यहाँ पे अगर हम बात करें पहले प्रश्न की बात करें तो यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है वर्ड प्रोडक्शन, और प्रोडक्शन के बाद अगर हम देखें तो यहाँ पे आपको पी क्या दिखाई दे रहा है, मिसिंग दिखाई दे रहा है। यहाँ पे आपको पी और आर मिसिंग दिखाई दे रहा है और यहाँ पे आपको ओ मिसिंग दिखाई दे रहा है। यानी कि एक एक लेटर क्या कर रहे हैं हम यहाँ पे कम कर दे रहे हैं अगले स्टेप में। एक लेटर यहाँ पे हम क्या कर दे रहे हैं, कम कर दे रहे हैं अगले स्टेप में। और अगर हम बात करें अगले स्टेप की तो अगले स्टेप का जो आपका आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, UCTION, ठीक है। बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। अगले क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो एलेबरेट लेबरेट, यहाँ पे आपको फिर से एक लेटर कम होता हुआ दिखाई दे रहा है। लेकिन अगर हम यहाँ पे बात करें तो देखिए सबसे पहले क्या कम हुआ आपका, ई कम हुआ। यहाँ पे अगर हम बात करें नेक्स्ट आपके स्टेप में क्या कम हो गया आपका, यहाँ पे ई मिसिंग हो गया। लेकिन जब हम इसके बाद वाले स्टेप की बात करते हैं तो यहाँ पे आपका मिसिंग जो एलिमेंट दिखाई दे रहा है वो क्या दिखाई दे रहा है, मिसिंग आपका एलिमेंट दिखाई दे रहा है ए। यानी कि हम क्या कर रहे हैं, ईच स्टेप में एक एक वॉवेल को कम करते हुए आगे मूव ऑन कर रहे हैं। और नेक्स्ट स्टेप की बात करें तो यहाँ पे आपका ओ मिसिंग दिखाई दे रहा है, यानी कि इसके बाद वाले स्टेप की बात करेंगे तो आपका ए क्या हो जाएगा, मिसिंग एलिमेंट हो जाएगा। यानी कि आंसर की अगर हम बात करें तो क्या बन जाएगा, LBRTE, LBRTE क्या बन जाएगा, आंसर बन जाएगा इस पर्टिकुलर क्वेश्चन के लिए, ठीक है। चलिए इसी प्रकार हम बात कर लेते हैं यहाँ पे अगले पूछे गए प्रश्न की। अगले क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपको सी क्या दिखाई दे रहा है, मिसिंग दिखाई दे रहा है। फिर नेक्स्ट स्टेप में देखेंगे तो आपका एन क्या दिखाई दे रहा है, मिसिंग दिखाई दे रहा है। यानी कि पहले स्टेप में हमने क्या किया, फर्स्ट एलिमेंट को यहाँ पे रिमूव किया। नेक्स्ट स्टेप में हमने क्या किया, लास्ट एलिमेंट को रिमूव किया। फिर उसके बाद वाले स्टेप में हमने फिर से क्या किया, जो आपका रिमेनिंग बचा हुआ लेटर था, जितने भी आपके रिमेनिंग बचे हुए लेटर थे उनमें से हमने फर्स्ट लेटर को रिमूव किया। अब नेक्स्ट स्टेप में हम क्या करेंगे, लास्ट लेटर को रिमूव करेंगे। यानी कि आंसर की बात करें तो क्या हो जाएगा, EATI, यही क्या हो जाएगा आपका आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो वर्ड आपको दिखाई दे रहा है एजुकेशन, यानी कि अगर हम इसके अगले स्टेप की बात करें तो एलिमेंट आपको यहाँ पे पूरे के पूरे दिखाई दे रहे हैं, यानी कि जितने एलिमेंट यहाँ थे उतने ही एलिमेंट आपको यहाँ दिखाई दे रहे हैं। केवल और केवल चेंज कहाँ हो रहा है, चेंज हो रहा है इनके पोजीशन में। यानी कि स्टार्टिंग के ये जो दो एलिमेंट्स है ये आपको कहाँ दिखाई दे रहे हैं, लास्ट में दिखाई दे रहे हैं। क्लियर। इसी प्रकार अब इस वाले स्टेप की अगर हम बात करें तो यहाँ पे स्टार्टिंग के जो दो एलिमेंट हैं यू और सी, ये आपको कहाँ दिखाई दे रहे हैं, लास्ट में दिखाई दे रहे हैं। नेक्स्ट स्टेप की बात करें तो ए और टी यहाँ के जो दो एलिमेंट थे वो आपको कहाँ दिखाई दे रहे हैं, लास्ट में दिखाई दे रहे हैं। यानी कि अगले स्टेप की अगर हम बात करें तो स्टार्टिंग के जो दो एलिमेंट है आई और ओ, वो आपको कहाँ दिखाई देंगे, लास्ट में दिखाई देंगे। यानी कि अगर हम आंसर की बात करें तो आंसर क्या हो जाएगा आपका, आंसर हो जाएगा आपका NEDUCATIO, यही क्या हो जाएगा आपका आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। तो ये हो गई बात किसकी, सीरीज की। जो आपका रिमेनिंग पार्ट रह गया था प्रीवियस सेशन में वो भी हम लोगों ने यहाँ पे क्या कर लिया, कंप्लीट कर लिया। और अब यहाँ पे हम लोग स्टार्ट करेंगे सिलॉग्स यानी कि न्याय निगमन। तो चलिए स्टार्ट करते हैं syllogism, और बिल्कुल बेसिक से हम लोग पढ़ेंगे यहाँ पे, विद रीजन विद logic हर एक चीज को समझते हुए चलेंगे। यानी कि कुछ भी आपको रट्टा नहीं मारना है, आपको केवल और केवल क्या करना है, कॉन्सेप्ट पे फोकस करना है, कॉन्सेप्ट को आपको समझते हुए चलना है। इससे पहले कि मैं सेशन को स्टार्ट करूं तो सिलॉक्स के बारे में कुछ बेसिक बातें हम लोग यहाँ पे समझ लेते हैं।
चलिए, तो अगर मैं बात करूं सिलॉग्स या syllogism की, तो syllogism में क्या होता है, आपके कुछ स्टेटमेंट्स दिए हुए होते हैं और आपको उन दिए गए स्टेटमेंट्स के आधार पर क्या दिए होते हैं, कुछ conclusion यानी कि निष्कर्ष दिए गए होते हैं और आपको बताना होता है कि दिए गए कथन या स्टेटमेंट के अनुसार आपके कौन कौन से conclusion यहाँ पे क्या कर रहे हैं, अनुसरण कर रहे हैं या फिर फॉलो कर रहे हैं। अगर हम बात करें यहाँ पे स्टेटमेंट्स की, तो स्टेटमेंट्स में जो आपको बातें दी गई होती हैं उनको आपको क्या मानना होता है, सत्य मान लेना होता है, चाहे वो आपके पूर्व ज्ञात तथ्यों पर आधारित हो या फिर ना हो, आपको क्या करना होता है, उनको सत्य मान लेना होता है। ठीक है, अपना दिमाग नहीं लगाना होता है। सिलॉग्स के क्वेश्चंस को सॉल्व करने की पहली कंडीशन आपकी यही होती है, यानी कि आपको डिफरेंट एलिमेंट्स या अगर हम बात करें अलग अलग वस्तुओं के बीच आप कह सकते हैं कि आपको कुछ स्टेटमेंट के आधार पे आपको क्या दिए होते हैं, संबंध दिए गए होते हैं और आपको उन्हीं संबंधों के आधार पे क्या करना होता है, निष्कर्ष को निकालना होता है और आपको बताना होता है कि दिए गए निष्कर्षों में से कौन सा निष्कर्ष आपका फॉलो कर रहा है। यानी कि आपको अपना दिमाग यहाँ पे नहीं लगाना है। अपना दिमाग अगर आप लगाएंगे तो आप सिलॉग्स के क्वेश्चन बनाने से रहे। क्यों ऐसा बोल रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे अगर आपको दे देगा कि सभी घोड़े क्या हैं, गधे हैं, सभी कुत्ते क्या हैं, शेर हैं, सभी चींटियां क्या हैं, हाथी हैं, तो आप कहोगे चींटी हाथी कब से होने लगी। अपना दिमाग लगाओगे तो क्वेश्चन नहीं बना पाओगे। और इसीलिए जब मैंने लॉजिकल वेन डायग्राम डिस्कस किया था तो मैंने कहा लॉजिकल वेन डायग्राम और सिलॉक्स की अगर हम बात करें तो दोनों में ही जो हम लोग क्वेश्चन सॉल्व करने का तरीका है वहां पे तो हम वेन डायग्राम का यूज करते ही करते हैं, साथ ही साथ सिलॉक्स को भी हम लोग यहाँ पे वेन डायग्राम की हेल्प से समझने वाले हैं, वेन डायग्राम की हेल्प से पढ़ने वाले हैं। तो लॉजिकल वेन डायग्राम की बात करें तो वहां पे हमको क्या करना होता है, जो आपके अगर हम बात करें पूर्व ज्ञात तथ्य या आप कह सकते हैं आपके यूनिवर्सल ट्रूथ, उस पर बेस्ड जो आपके कॉन्सेप्ट होते हैं उन्हीं को हमें सत्य मानना होता है और उसी के आधार पर हमें वेन डायग्राम बनाना होता है। लेकिन यहाँ पे हमें क्या करना होगा, वेन डायग्राम बनाना होगा दिए गए स्टेटमेंट के आधार पर, दिए गए कथन के आधार पर। कथन में जो बातें दी गई हैं उसी के आधार पर हमें क्या बनाना होगा, वेन डायग्राम बनाना होगा। यानी कि यहाँ पे अगर बोल देगा सभी चींटियां हाथी हैं तो ऑल ए आर बी, यानी कि अगर हम बात करें सभी चींटियां हाथी हैं तो चींटियां ये हो जाएंगी छोटे वाले में और ये हो जाएगा आपका हाथी, यानी कि बड़े वाले सर्कल में। ठीक है, तो अगर हम बात करें लॉजिकल वेन डायग्राम में, अगर आप कहोगे चींटी और हाथी, तो चींटी और हाथी का आपस में कोई भी रिलेशन नहीं होगा, यानी कि ये लोग बिल्कुल अलग अलग होंगे। लेकिन यहाँ पे अगर हम सिलॉक्स की बात करें सभी चींटियां हाथी, तो आपको इस प्रकार से वेन डायग्राम में दर्शाना है, यानी कि वेन डायग्राम की हेल्प से आपको इस प्रकार से क्या करना है, स्ट्रक्चर बना लेना है और इसी के आधार पर हम लोग क्या करेंगे, निष्कर्ष निकालेंगे। ये हो गई कुछ बेसिक बातें। ठीक है, अब सबसे पहले हम बात करेंगे यहाँ पे किसकी, स्टेटमेंट की, यानी कि कथन की। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे समझेंगे किसको, कथन को, कि कथन आपसे किस प्रकार से पूछे जाते हैं और कथनों के आधार पर हमें क्या करना होता है, स्ट्रक्चर ड्रॉ करना होता है। तो स्ट्रक्चर हम किस प्रकार से ड्रॉ करेंगे। क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो क्वेश्चन हमसे किस किस प्रकार से पूछे जा सकते हैं, यानी कि निष्कर्ष हमसे कितने प्रकार से पूछे जा सकते हैं, तो हम अलग अलग प्रकार से निष्कर्षों की भी यहाँ पे चर्चा करेंगे, बिल्कुल डिटेल में, आराम से, इत्मीनान से पढ़ेंगे, कोई जल्दबाजी नहीं है। ठीक है, चलिए, तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं स्टेटमेंट की, तो यहाँ पे आपको दो प्रकार के स्टेटमेंट्स देखने को मिलेंगे। एक देखने को मिलेगा पॉजिटिव स्टेटमेंट और एक आपको देखने को मिलेगा नेगेटिव स्टेटमेंट। तो हम लोग बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट करेंगे, ठीक है। पॉजिटिव स्टेटमेंट की अगर हम बात करें तो पॉजिटिव स्टेटमेंट में आपको देखने को मिलेगा सम का रिलेशन, यानी कि सम ए आर बी, ए और बी की जगह पे आप कोई भी एलिमेंट रख सकते हैं, ठीक है। यानी कि हिंदी की अगर हम बात करें, कुछ ए क्या है, बी है। दूसरा अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा ऑल ए आर बी, अगर हम हिंदी की बात करें तो सभी ए बी है। नेक्स्ट वन अगर मैं बात करूं नेगेटिव स्टेटमेंट्स की, तो नेगेटिव स्टेटमेंट्स में आपको देखने को मिलेगा some A are not B, यानी कि हिंदी की अगर हम बात करें तो कुछ ए बी नहीं है। और लास्ट वन अगर हम बात करें नो ए आर बी, यानी कि कोई ए बी नहीं है। क्लियर? चलिए, तो ये हो गए आपके क्या स्टेटमेंट्स। अब बेसिक स्टेटमेंट्स यही है, इसके अलावा भी हम बात करेंगे अलग अलग आपके जो स्टेटमेंट्स आपको देखने को मिलेंगे, इसके अलावा भी हम लोग यहाँ पे बात करेंगे। लेकिन पहले हम बात कर लेते हैं कुछ बेसिक स्टेटमेंट्स की। यानी कि स्टेटमेंट्स की अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपको दो प्रकार के स्टेटमेंट्स देखने को मिलेंगे। कौन कौन से? एक मिलेगा पॉजिटिव स्टेटमेंट और एक मिलेगा आपको नेगेटिव स्टेटमेंट। पॉजिटिव स्टेटमेंट में आपको देखने को मिलेगा सम का रिलेशन और ऑल का रिलेशन। नेगेटिव स्टेटमेंट में आपको देखने को मिलेगा सम not का रिलेशन और नो का रिलेशन, ठीक है। अब इन्हीं स्टेटमेंट्स के आधार पे हमें क्या बनाने होते हैं, हमें स्ट्रक्चर बनाने होते हैं। स्ट्रक्चर हम लोग कैसे बनाएंगे, वेन डायग्राम की हेल्प से बनाएंगे। तो हमें स्ट्रक्चर कैसे बनाने हैं और स्ट्रक्चर कितने प्रकार से बनाए जा सकते हैं, दोनों में फर्क है, दोनों अलग अलग बातों की हम लोग यहाँ पे चर्चा करेंगे। स्ट्रक्चर कितने प्रकार से बनाए जा सकते हैं अगर इसकी हम बात करें तो यहाँ पे आप पॉसिबिलिटी का केस भी हम पैरेलली क्या करेंगे, सीखते हुए चलेंगे, जो कि आपको एसएससी के एग्जाम में भी देखने को मिले और उन क्वेश्चंस को भी हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो आज का जो हमारा पूरा का पूरा सेशन रहने वाला है वो बेसिकली आपका इस बेसिक कॉन्सेप्ट पर और साथ ही साथ आपके पॉसिबिलिटी के केसेस पर बेस्ड होने वाला है, ठीक है। तो अगर हम बात करें यहाँ पे डायग्राम की, तो एक हम लोग यहाँ पे ड्रॉ करेंगे मेन डायग्राम जो कि हमने बनाना होता है, और एक हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे पॉसिबल डायग्राम, यानी कि अगर आपसे पॉसिबिलिटी का क्वेश्चन पूछता है तो हम लोग यहाँ पे पॉसिबल डायग्राम से समझने का प्रयास करेंगे कि पॉसिबिलिटी के केस में आपका क्वेश्चन सही है या फिर गलत है, इसकी भी हम लोग यहाँ पे चर्चा करेंगे। चलिए, तो हम लोग यहाँ पे पहले देख लेते हैं मेन डायग्राम जो हमको क्या करना होता है, बनाना होता है। यानी कि अगर हम बात करें सम ए आर बी की, कुछ ए बी है तो इसका जो बेसिकली डायग्राम बनाना होता है हमें वो किस प्रकार से बनाना होता है, इस प्रकार से बनाना होता है, यानी कि कुछ ए क्या है, बी है। और अगर हम बात करें ऑल ए आर बी की, तो हम ऑल ए आर बी का डायग्राम इस प्रकार से बनाएंगे, यानी कि सभी ए क्या है, बी है, ठीक है। यानी कि some A are not B के लिए डायग्राम आपका इस प्रकार से बनेगा और all A are some A are B के लिए इस प्रकार से डायग्राम बनेगा और ऑल ए आर बी के लिए इस प्रकार से आपका डायग्राम बनेगा। नेक्स्ट वन अगर हम बात करें some A are not B, कुछ ए बी नहीं है, यानी कि ए का कुछ हिस्सा क्या नहीं है, बी नहीं है, यानी कि ए का सम पार्ट बी नहीं होगा, इस प्रकार से हम इसका डायग्राम बनाएंगे। और अगर हम बात करें नो ए आर बी के लिए, तो इसका जो डायग्राम हमें बनाना होता है वो किस प्रकार से, इस प्रकार से बनाना होता है, यानी कि ए और बी के बीच में नो का रिलेशन है, ठीक है, नो ए आर बी। ये हो गई बात किसकी, डायग्राम की। यानी कि यहाँ पे हमने क्या देखा, स्टेटमेंट देख लिया, यहाँ पे हमने क्या देख लिया, डायग्राम देख लिया। अब हम बात करेंगे कि इन दिए गए स्टेटमेंट और इनसे बनाए जाने वाले डायग्राम के बेसिस पे हमें क्या निकालना होता है, निष्कर्ष निकालना होता है, conclusion निकालना होता है। तो हम conclusion कैसे निकालेंगे इस दिए गए स्टेटमेंट और डायग्राम की हेल्प से, इसके बारे में हम लोग यहाँ पे चर्चा करेंगे। और conclusion आपसे किस किस प्रकार से पूछे जाते हैं इसके बारे में हम लोग यहाँ पे चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं सम ए आर बी की, सम ए आर बी की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे हम लोग 8 अलग अलग प्रकार के कंक्लूजन्स डिस्कस करेंगे, अलग अलग प्रकार के कंक्लूजन्स निकालेंगे और साथ ही साथ मैंने कहा पैरेलली हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे पॉसिबिलिटी वाले केसेस भी समझते हुए चलेंगे। तो अगर मैंने आपसे यहाँ पे कहा सम ए आर बी, पहला conclusion अगर मैंने आपसे कहा सम ए आर बी यानी कुछ ए क्या है, बी है। चलो यहाँ पे मैं साइड में लिख देता हूँ, बेसिकली जिन 8 कंक्लूजन्स की हम लोग चर्चा करने वाले हैं उसको मैं यहाँ पे लिख देता हूँ। यानी कि पहले हम लोग यहाँ पे चर्चा करेंगे, थोड़ा सा मार्कर को और थिन कर लेते हैं, ऑल ए आर बी, Some A are B, some B are A. Third one all A are B, fourth one all B are A, fifth one some A are not B, sixth one will be some B are not A, seventh one will be no A are B and the last one will be no B are A। यानी कि बेसिकली हम लोग इन 8 कंक्लूजन्स पे क्या करेंगे, चर्चा करेंगे प्रत्येक दिए गए स्टेटमेंट के लिए, ठीक है। चलिए तो आ जाते हैं सबसे पहले हम लोग statement some A are B पर। चलिए अगर हम यहाँ पे सम ए आर बी की बात कर रहे हैं, यानी कि स्टेटमेंट में आपको दिया गया है कुछ ए क्या है, बी है, इस प्रकार से हमने क्या कर लिया, स्ट्रक्चर बना लिया। और जब हम यहाँ पे बात करेंगे conclusion की, यानी कि conclusion 1 की बात करेंगे, यहाँ पे मैं रिमूव करूंगा हर एक यहाँ पे स्टेटमेंट को डिस्कस करने के बाद मैं सारे के सारे conclusion का जो आपका आंसर आएगा उसको मैं रिमूव करूंगा, तो आप लोग इसको अलग से नोट करते हुए चलेंगे, ठीक है। तो जब मैं बात करूंगा यहाँ पे सम ए आर बी की, यानी कि स्टेटमेंट में भी सम ए आर बी आपको दिया गया और यहाँ पे conclusion में भी आपको सम ए आर बी दिया गया है। तो यहाँ पे सबसे पहला तो आपका एक भ्रम दूर होने वाला है कि जब आपके स्टेटमेंट्स क्या होते हैं, रिपीट होते हैं, तो आप कहते हैं, आप बहुत जगह पे पढ़ेंगे कि वो जो स्टेटमेंट आपके रिपीट होते हैं वह सही नहीं होते हैं। यानी कि यहाँ पे आपको बोला गया कुछ ए बी है, अगर कुछ ए बी है तो कुछ ए को बी कहने में क्या हर्ज है भाई। तो कुछ ए बी है, कुछ ए यहाँ पे बी आपको दिखाई दे रहा है, तो यानी कि ये conclusion क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। यानी कि स्टेटमेंट अगर रिपीट होता है तो भी conclusion सही आपको मार्क करके आना है, वहां पे कोई भी कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए, ठीक है। अब जब हम बात करेंगे कुछ बी क्या है, ए है, तो ऑब्वियस सी बात है जब ए का कुछ हिस्सा क्या होगा, बी होगा, तो बी का भी कुछ हिस्सा ए डेफिनेटली होगा ही होगा। यानी कि यहाँ पे अगर हम बात करें conclusion 2 की, तो यह भी क्या हो जाएगा आपका, ट्रू हो जाएगा। यानी कि कुछ बी क्या है, ए है, यह बात भी क्या हो जाएगी, सत्य हो जाएगी, ठीक है। नेक्स्ट वन अगर मैं बात करूं ऑल ए आर बी, सभी ए क्या है, बी है। तो इसको हम क्या बोलते हैं, तो इसको हम बोलते हैं कांट से। इसको हम गलत नहीं बोलते, इसको हम क्या बोलते हैं, कांट से, यानी कि हम कह नहीं सकते। तो क्यों नहीं कह सकते इसके बारे में अगर मैं बात करूं तो जो हमें जानकारी दी गई है वो क्या दी गई है, ए के कुछ पार्ट के बारे में दी गई है जो कि क्या है, बी है। बाकी का पार्ट ए का बी है या फिर नहीं है यह हम नहीं कह सकते। यानी कि एक ऐसा पॉसिबल डायग्राम बनाया जा सकता है जहां पे आपका पूरा का पूरा ए क्या हो जाएगा, ऑल ए, यहाँ पे ए आपका मिसिंग है, ठीक है, ऑल ए आर बी। तो जहां पे हम क्या कहेंगे कि पूरा का पूरा ए का पार्ट बी होगा, एज वेल एज आपका जो स्टेटमेंट दिया गया है वो क्या करेगा, एग्जिस्ट करेगा। इसको हम लोग और डिटेल में सीखेंगे जब हम लोग क्वेश्चन की बात करेंगे। यानी कि अगर हम बात करें यहाँ पे हमको ए के कुछ हिस्से के बारे में जानकारी दी गई है और पूछा जा रहा है ए के पूरे के पूरे हिस्से के बारे में, तो हम क्या बोलेंगे, हम बोलेंगे कांट से। क्यों? क्योंकि ऐसा हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता। अगर आप इसको देखना चाहते हैं तो ऐसे देख सकते हैं कि यहाँ पे ए का अगर हम इस प्रकार से डायग्राम बनाएं, तो अगर इस प्रकार से हम डायग्राम बनाते हैं, हालांकि आपको बनाना नहीं है लेकिन पॉसिबिलिटी के केस में आपको बना के चेक भी कर लेना है, और इससे क्या होगा कि कहीं ना कहीं जो आपका डायग्राम है वो बिल्कुल आपके दिमाग में फीड हो जाएगा कि पॉसिबल स्ट्रक्चर इसका बनाया जा सकता है या फिर नहीं बनाया जा सकता। तो पॉसिबिलिटी वाले क्वेश्चंस आपके गलत नहीं होंगे, ठीक है। तो यहाँ पे अगर मैं बात करूं, अगर मैं इस डायग्राम में बोलूं सम ए आर बी, तो बताओ यह बात सही होगी कि गलत होगी? तो आप कहेंगे यह बात बिल्कुल क्या होगी, सही होगी। यानी कि यहाँ पे भी सम ए आर बी क्या कर रहा है आपका, एग्जिस्ट कर रहा है। यानी कि जब हम बोलेंगे ऑल ए आर बी तो आप क्या कहोगे, कांट से। इसको आप ऐसे समझ सकते हैं जैसे मैंने यहाँ पे व्हाइट कलर की शर्ट पहन रखी है, मैंने आपको शर्ट के सम पार्ट यानी कि मैंने कॉलर के बारे में अगर इंफॉर्मेशन the, collar of the shirt is white, यानी कि शर्ट की जो कॉलर है वो क्या है, सफेद रंग की है। और मैंने आपसे पूछ लिया sleeves of the shirt are white, यानी कि शर्ट की जो स्लीव्स है वो व्हाइट है। तो आप यहाँ पे क्या कहोगे, आप कहोगे कांट से। क्यों? क्योंकि यहाँ पे आपके पास जो इंफॉर्मेशन थी वो केवल और केवल किसके बारे में थी, कॉलर के बारे में दी गई थी। अब पूरी की पूरी शर्ट भी व्हाइट हो सकती है या हो सकता है कि शर्ट का केवल और केवल क्या हो, कॉलर ही व्हाइट हो। इन the same way यहाँ पे जब हमने कहा सम ए आर बी, तो सम ए आर बी के बारे में तो हमें यहाँ पे जानकारी है, लेकिन जो remaining part of the A है वो बी का हिस्सा हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है, इसलिए हम यहाँ पे क्या बोलते हैं, कांट से, ठीक है। तो पॉसिबिलिटी वाले क्वेश्चंस बनाने में आपको काफी आसानी होगी। यानी कि ए का बी के साथ एक ऐसा स्ट्रक्चर बनाया जा सकता है जहां पे सभी के सभी ए क्या हो जाएं, बी हो जाएं, as well as some A R B आपका क्या करता रहे, एग्जिस्ट करता रहे, तो वहां पे हम बोलेंगे कांट से। यानी कि अगर यहाँ पे आपसे अगर पूछा जाए कि सभी ए बी हो सकते हैं, यानी कि इन conclusion के अलावा अगर एक मैं नौवां conclusion यहाँ पे लिखूं कि सभी ए बी हो सकते हैं या सभी ए के बी होने की संभावना है, तो यहाँ पे आप क्या बोलेंगे, ट्रू। क्यों? क्योंकि रिमेनिंग पार्ट जो है वो हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता। तो जितनी किसी भी आपके चीज के होने की संभावना बनेगी उतनी ही उसके ना होने की भी संभावना बनेगी। यानी कि अगर यहाँ पे आपसे बोला जाए कि ए का जो रिमेनिंग पार्ट है, यानी कि केवल और केवल हम रिमेनिंग पार्ट की बात करें तो ए का जो रिमेनिंग पार्ट है वो बी नहीं हो सकता, यानी कि some A not being B is a possibility, यानी कि कुछ ए बी ना हो इसकी संभावना है, तो यह बात भी क्या हो जाएगी, सही हो जाएगी। यानी कि अगर मैं कहूँ कि शर्ट की जो स्लीव्स है वो व्हाइट नहीं है, मैंने आपको जानकारी दी कि collar of the shirt is white, लेकिन जो शर्ट की स्लीव्स है वो व्हाइट नहीं है, या शर्ट की स्लीव्स व्हाइट ना होने की संभावना है, अगर मैंने कहा नहीं है तब तो आप कहोगे कांट से, लेकिन मैंने कहा शर्ट की स्लीव्स व्हाइट ना हो इसकी संभावना है, तब आप क्या कहोगे, ये बात बिल्कुल सही है, इसकी एक पॉसिबिलिटी हो सकती है, और पॉसिबिलिटी ट्रू हो ऐसा जरूरी नहीं है, ठीक है। पॉसिबिलिटी में कही हुई बात आपकी सत्य ही हो ऐसा जरूरी नहीं, यानी कि उसकी केवल संभावना है और जितनी उसके होने की संभावना है उतनी उसके ना होने की भी संभावना बनेगी। तो पॉसिबिलिटी का केस भी हम लोग यहाँ पे समझते हुए चलेंगे। तो यहाँ पे अगर मैं कहूँ आपसे सम ए आर बी के लिए, यहाँ पे अभी हम चर्चा किसकी कर रहे हैं, केवल और केवल सम ए आर बी की ही चर्चा कर रहे हैं। और सम ए आर बी की अगर मैं बात करूं तो सम ए आर बी के लिए जब हमने कहा ऑल ए आर बी, तो आप क्या बोलेंगे, कांट से, यानी कि ऐसा हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता, ठीक है। नेक्स्ट वन अगर मैं बात करूं ऑल बी आर ए, यानी कि सभी बी क्या है, ए है, तो सभी बी ए है, यानी कि इसका एक हम ऐसा स्ट्रक्चर बनाए जिसमें पूरा का पूरा बी क्या हो जाए, ए हो जाए, as well as some A are B आपका क्या करे, एग्जिस्ट करे। यानी कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपका अगर हम इस स्ट्रक्चर को बनाते हैं और बोलते हैं यहाँ पे कुछ ए बी है, तो यह बात बिल्कुल क्या है, सत्य है। तो यानी कि अगर यह बात सत्य है तो इस दिए गए स्ट्रक्चर के लिए, इस दिए गए डायग्राम के लिए अगर आपसे पूछा गया है, इस दिए गए कथन के लिए यदि आपसे पूछा गया कि सभी के सभी बी क्या है, ए है, तो हम बोलेंगे कांट से। क्यों? क्योंकि कुछ ए का हिस्सा बी है, तो हमें यह तो पता है कि कुछ बी का हिस्सा भी डेफिनेटली क्या है, ए होगा, लेकिन जो remaining part of the B है वो ए का हिस्सा हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है, इसलिए हम यहाँ पे क्या बोलेंगे, कांट से, ठीक है। चलिए नेक्स्ट वन अगर मैं बात करूं तो बिलीव करिए ये बेसिक है। बेसिक अगर आपने सीख लिया तो क्वेश्चन आपको बनाने में तनिक भी कठिनाई नहीं होगी। कॉन्सेप्ट आपको अगर क्लियर है तो क्वेश्चन आप आसानी से बना पाएंगे। और अगर आपको बेसिक क्लियर नहीं है, बेसिक समझने में थोड़ा सा बोरिंग जरूर लगता है, लेकिन अगर मैं आपको डायरेक्ट यहाँ पे क्वेश्चन ही सॉल्व करा दूंगा तो उस टाइम तो मज़ा आएगा, कुछ क्वेश्चन बनेंगे, कुछ सही भी हो जाएंगे, कुछ गलत भी हो जाएंगे, लेकिन जो उसका कॉन्सेप्ट है, जो उसका मूलभूत ढांचा है, अगर उसको आपने नहीं समझा, वह अगर आपका बेसिक कॉन्सेप्ट मजबूत नहीं है तो आगे चल के आपको क्वेश्चंस में काफ़ी दिक्कत आने वाली है और जो एक्यूरेसी है वो आपकी डेफिनेटली क्या होगी, अफेक्ट होगी। तो इसलिए बेहतर ये कि पहले हम लोग क्या करें, बेसिक को बिल्कुल इत्मीनान से, आराम से, डिटेल में समझते हुए चले, ठीक है। तो अगर मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पे अगले पूछे गए निष्कर्ष की, यानी कि conclusion की, तो अगला आपका conclusion पूछा गया है some A are not B, some A are not B.
चलिए अगर हम बात करें some A are not B की, यानी कि ए का कुछ हिस्सा क्या नहीं है, बी नहीं है, तो इसको भी हम क्या बोलेंगे, कांट से बोलेंगे। क्यों कांट से बोलेंगे? क्योंकि हमें केवल और केवल क्या पता है कि ए का कुछ हिस्सा बी है, बाकी का हिस्सा ए का जो पार्ट है वो बी हो भी सकता है, और मैंने कहा जितना उसके होने की संभावना है उतने उसके ना होने की भी संभावना है। जस्ट लाइक मैंने कहा sleeves of the shirt are white, तो यानी कि व्हाइट हो भी सकती है, और मैंने कहा sleeves of the shirt are not white, तो ये भी हो सकती है। आप यहाँ पे डेफिनेट नहीं है, आप क्या बोल रहे हैं यहाँ पे हो सकती है और नहीं भी हो सकती। तो यहाँ पे भी हम क्या बोलेंगे, कांट से, यानी कि some A are not B, तो यहाँ पे हम बोलेंगे कांट से, यानी कि remaining part of the A can be B as well as can not be B, ठीक है। फिर जब आपसे बोला जा रहा है some B are not A, कुछ बी ए नहीं है, तो बी का भी जो रिमेनिंग पार्ट है वो ए का हिस्सा हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता। तो यहाँ पे आपको नहीं बोला जा रहा, तो आप क्या बोलोगे, कांट से, यानी कि हम निश्चित तौर पर नहीं कह सकते कि बी का जो हिस्सा है वो ए का पार्ट है या फिर नहीं है। जब हम बात करेंगे यहाँ पे अगले पूछे गए conclusion की, यानी कि नो ए आर बी की, जब हम बात करेंगे यहाँ पे अगले conclusion यानी कि नो ए आर बी की, तो यहाँ पे हम डेफिनेट हैं, यानी कि अगर आपको पता है कि collar of the shirt is white और आपसे बोला जा रहा है कि शर्ट का कलर ब्लैक है, यानी कि पूरी की पूरी शर्ट ही क्या है, ब्लैक है, तो यहाँ पे आप कह सकते हैं कि डेफिनेटली ये आपका जो conclusion है फॉल्स है। क्यों फॉल्स है? क्योंकि हमें पहले से पता है, यहाँ पे आपके स्टेटमेंट में दिया गया, पहले से हमें क्या पता होता है, जो भी बातें स्टेटमेंट में दी गई होती है, ये नहीं कि आप अपने से आपको जो भी जानकारी है पूर्व ज्ञात तथ्य है उस पर नहीं, जो भी बात स्टेटमेंट में दी गई है वो हमें पता है, यानी कि यहाँ पे हमें पता है कि ए का कुछ हिस्सा क्या है, बी है। यानी कि जब बोला जा रहा है नो ए आर बी, कोई भी ए बी नहीं है, तो यहाँ पे अगर आप बनाएंगे नो ए आर बी के लिए स्ट्रक्चर, तो यहाँ पे आप देखेंगे कि इस स्ट्रक्चर में आपका सम ए आर बी कहीं भी एग्जिस्ट नहीं कर रहा, और जब कहीं भी एग्जिस्ट नहीं कर रहा it means ये बात डेफिनेटली क्या है, फॉल्स है, ये बात निश्चित रूप से गलत है, ठीक है। यानी कि यहाँ पे अगर आपसे बोला जाएगा no A being B is a possibility, कोई भी ए बी ना हो इसकी संभावना है, तो आप क्या कहेंगे, यह बात निश्चित तौर पे गलत है, इसकी संभावना भी नहीं बनेगी। लेकिन अगर हम इसी में कहें कि कुछ ए बी ना हो इसकी संभावना है, तो ये ऐसा हो सकता है। क्यों? क्योंकि रिमेनिंग पार्ट ए का बी हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता। तो I hope कि आपको यहाँ पे पॉसिबिलिटी के केस थोड़े थोड़े समझ में आ रहे हैं, और अभी बहुत ज्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं, अभी तो हमने बिल्कुल शुरुआत ही करी, अभी तो एक भी क्वेश्चन हम लोगों ने सॉल्व नहीं करे, अभी तो बेसिक स्टेटमेंट ही आपके चल रहे हैं, ठीक है। तो यानी कि जब हमने कहा नो ए आर बी, तो आप क्या कहेंगे, डेफिनेटली फॉल्स। और इसी प्रकार जब हम कहेंगे नो बी आर ए, तो इसको भी आप क्या कहेंगे, डेफिनेटली फॉल्स, यानी कि ये बात भी निश्चित तौर पे क्या है, गलत है, यानी कि कोई भी बी ए ना हो और आपका सम ए आर बी का स्टेटमेंट जो दिया गया है वो एग्जिस्ट करे, ऐसा पॉसिबल नहीं है। यानी कि अगर यहाँ पे आपसे पॉसिबिलिटी दे करके भी पूछा जाए no B being A is a possibility, यानी कि कोई भी बी ए ना हो इसकी संभावना है, तो यह बात भी क्या हो जाएगी, गलत हो जाएगी, ठीक है।
तो अगर हम बात करें यहाँ पे, अगर बैंकिंग के एस्पिरेंट्स हमारे साथ जुड़े हैं, अगर सेशन को देख रहे हैं, तो मैं आपको बता दूं बैंकिंग में कई बार आपको definitely which of the following conclusion is definitely true और डेफिनेटली फॉल्स करके भी आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो डेफिनेटली ट्रू और डेफिनेटली फॉल्स में हमें केवल और केवल उन्हीं कंक्लूजन्स को पिक करना होता है जिनकी पॉसिबिलिटी नहीं बन रही होती है। ठीक है, चलिए, तो ये हमने बात करी किसके बारे में, सम ए आर बी के बारे में। अब हम लोग यहाँ पे चर्चा करेंगे ऑल ए आर बी की। ठीक है, तो मैंने कहा मैं इसको रिमूव करता चलूंगा, तो पहले वाले के लिए आप लोग इसको नोट करके रख लेंगे, पहले वाले के लिए आप लोग इसको नोट करके रख लेंगे। अब हम बात करेंगे सेकंड वन यानी ऑल ए आर बी के लिए। जब हम बात करते हैं ऑल ए आर बी की, यानी कि सभी ए क्या है, बी है। इस बार मैंने क्या कहा, आपको इंफॉर्मेशन दी कि पूरी की पूरी शर्ट क्या है, व्हाइट है। ठीक है, अब यहां पे हम बोल रहे हैं सम ए आर बी, कुछ ए क्या है, बी है। जब सभी ए बी है तो हमने आपसे क्या पूछा, कुछ ए बी है, तो आप क्या कहोगे, ट्रू। क्यों? क्योंकि अगर मैंने कहा पूरी की पूरी शर्ट व्हाइट है तो मैंने कहा collar of the shirt is white, तो भी बात सही है। मैंने कहा sleeves of the shirt are white, तो भी बात क्या है, सही है। ठीक है, उसी प्रकार जब पूरा का पूरा ए क्या है, बी है, तो अगर हमने कहा कि बताओ सम ए आर बी, कुछ ए क्या है, बी है, तो ऑब्वियस सी बात है ये बात भी क्या हो जाएगी, सही हो जाएगी। ठीक है, तो यहाँ पे हम लिखेंगे ट्रू। ठीक है, ये conclusion आपका फॉलो करेगा। फिर जब हम आपसे पूछ रहे हैं कि सम बी आर ए, कुछ बी क्या है, ए है, तो ऑब्वियस सी बात है अगर पूरा का पूरा ए बी है तो कुछ ना कुछ एरिया बी का तो ऑक्यूपाई करेगा ही करेगा, यानी कि यहाँ पे कुछ बी ए है, ये बात भी क्या हो जाएगी, सही हो जाएगी। ठीक है, अब नेक्स्ट वन अगर हम बात करते हैं ऑल ए आर बी, तो ये तो आपको दिया ही गया। मैंने कहा जो आपका स्टेटमेंट है अगर वही बात आपसे conclusion में पूछ ली जाए तो वह बात भी क्या होगी, सत्य होगी, इसमें भी आपको कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। अब हम बात करेंगे यहाँ पे ऑल बी आर ए की, सभी बी ए है। तो मैंने कहा कि आपको पॉसिबल स्ट्रक्चर भी बनाना आना चाहिए, यानी कि अगर पॉसिबिलिटी के केस में आप फंसते हैं तो कहीं ना कहीं आप पॉसिबल स्ट्रक्चर बना करके देख पाएं कि क्या इसकी पॉसिबिलिटी बन रही है, और पॉसिबिलिटी में आपके सारे के सारे दिए गए स्टेटमेंट, हालांकि यहाँ भी हमारे पास सिंगल स्टेटमेंट है, क्वेश्चन पे हमारे पास क्या होंगे, मल्टीपल स्टेटमेंट्स होंगे। तो बनाए गए पॉसिबल स्ट्रक्चर में दिए गए स्टेटमेंट, जो भी आपके स्टेटमेंट दिए गए होंगे वो एग्जिस्ट कर रहे हैं या फिर नहीं कर रहे हैं। अगर एग्जिस्ट कर रहे हैं तो पॉसिबिलिटी क्या हो जाएगी, ट्रू हो जाएगी। ठीक है, तो अगर मैं यहाँ पे बात करूं ऑल बी आर ए की, तो एक स्ट्रक्चर अगर हम इस प्रकार से बनाएं कि सभी ए क्या है, बी है, as well as सभी बी क्या है, ए है। तो यहाँ पे ऑल बी आर ए भी आप कह सकते हैं, यानी कि अगर यहाँ पे बात करें ऑल ए आर बी तो आपका एग्जिस्ट कर ही रहा है, साथ ही साथ अगर हम बात करें ऑल बी आर ए की तो ऑल बी आर ए भी आपको देखने को मिल रहा है। यानी कि ऑल बी आर ए की बात करेंगे तो हम यहाँ पे बोलेंगे कांड से, यानी कि इसकी एक संभावना बनेगी, इसकी एक पॉसिबिलिटी बनेगी। यानी कि अगर यहाँ पे आपसे पूछा जाए all B being A is a possibility, यानी कि सभी के सभी बी ए हो सकते हैं, इसकी संभावना है, तो आप क्या कहेंगे, यह बात बिल्कुल सही है। इसी में अगर आपसे पूछ लिया जाए all B being A is not a possibility, यानी कि सभी के सभी बी ए हो जाए इसकी संभावना नहीं है, तो यह बात क्या हो जाएगी, गलत हो जाएगी। क्यों? क्योंकि इसकी संभावना बन रही है। साथ ही साथ यहाँ पे आपका ऑल ए आर बी क्या कर रहा है, एग्जिस्ट कर रहा है, तो यह बात गलत हो जाएगी। तो पॉसिबिलिटी के साथ जब आपसे conclusion पूछे जाएंगे तो हम लोग पॉसिबल डायग्राम की चर्चा और डिटेल में करेंगे विद मल्टीपल स्टेटमेंट्स, यानी कि मल्टीपल हम लोग यहाँ पे स्टेटमेंट यानी कि कथन के साथ में चर्चा करेंगे। ठीक है, चलिए बात कर लेते हैं अगले conclusion की, यानी कि some A are not B। यानी कि जब हमें पता है कि पूरा का पूरा ए क्या है, बी है, और यहाँ पे आपसे बोला जा रहा है निष्कर्ष में कुछ ए बी नहीं है, यानी कि हमने आपको बताया कि पूरी की पूरी शर्ट व्हाइट है, और अगर आपसे कोई कहे कि कॉलर जो शर्ट की है वो व्हाइट नहीं है, तो आप क्या कहेंगे, यह बात निश्चित तौर पे गलत है, क्योंकि हमें पता है, हमें स्टेटमेंट में दिया गया है कि पूरी की पूरी शर्ट क्या है, व्हाइट है, यानी कि पूरा का पूरा ए क्या है, बी है, तो some A are not B की यहाँ पे पॉसिबिलिटी भी नहीं बनेगी। यानी कि अगर यहाँ पे आपसे बोला जाए some A not being B is a possibility, यानी कि कुछ ए बी ना हो इसकी संभावना है, तो यह बात क्या हो जाएगी, निश्चित तौर पे गलत हो जाएगी, संभावना भी इसकी सही नहीं बनेगी। ठीक है, चलिए बात कर लेते हैं अगले conclusion की, some B are not A। तो देखो पूरा का पूरा ए क्या है, बी है, लेकिन पूरा का पूरा बी ए है ऐसा जरूरी नहीं है। तो यहाँ पे अगर हम बात करें some B are not A की, तो जो बी का रिमेनिंग पार्ट है वो ए का हिस्सा हो भी सकता है लाइक this, और नहीं भी हो सकता है। तो मैंने कहा जितनी किसी चीज के होने की संभावना है उतनी उस बात के ना होने की भी संभावना है। यानी कि यहाँ पे हम क्या कहेंगे, some B are not A को हम बोलेंगे कांट, यानी कि बी का जो रिमेनिंग पार्ट है वो ए का हिस्सा हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। ठीक है, अब हम बात करेंगे नो ए आर बी की, यानी कि कोई भी ए क्या ना हो, बी ना हो, तो यह बात क्या हो जाएगी, निश्चित तौर पे गलत हो जाएगी। क्यों? क्योंकि अगर हम नो ए आर बी बनाएंगे तो वहां पे आपका स्टेटमेंट एग्जिस्ट नहीं करेगा, यानी कि वहां पे ऑल ए आर बी आपको दिखाई नहीं देगा। तो नो ए आर बी क्या हो जाएगा, definitely false, as well as no B R A B क्या हो जाएगा, डेफिनेटली फॉल्स। यानी कि अगर कोई भी बी ए नहीं होगा तो वहां पे ऑल ए आर बी हो जाए, ऐसा संभावना आपको बनती हुई दिखाई नहीं देगी, ऐसा पॉसिबिलिटी भी आपको बनती हुई दिखाई नहीं देगी, यानी ये बात भी क्या है, निश्चित तौर पे गलत है। ठीक है, तो ये हो गए दोनों पॉजिटिव स्टेटमेंट के लिए अलग अलग conclusion हमें कैसे ड्रॉ करने हैं। ठीक है, conclusion हमें कैसे मार्क करने हैं, सही है गलत है, फॉलो कर रहा है नहीं कर रहा है, क्यों कर रहा है क्यों नहीं कर रहा है, हर एक चीज को हम लोग यहाँ पे डिटेल में रीजन के साथ समझते हुए चल रहे हैं। अब बात कर लेते हैं हम लोग यहाँ पे अगले स्टेटमेंट यानी कि some A are not B को। चलिए अब हम लोग चर्चा करेंगे किसकी, some A are not B की। और पूरे के पूरे सिलॉग्स में सबसे इंपॉर्टेंट, अगर अभी तक जो हम लोगों ने जो भी बात हम लोगों ने पढ़ी, सबसे इंपॉर्टेंट आपका क्या होने वाला है, some A are not B, क्योंकि सबसे ज्यादा कंफ्यूजन आपको यहीं पे होती है। ठीक है, तो आराम से, इत्मीनान से, ध्यान से इसको हम लोग पढ़ेंगे। तो अगर हमने कहा some A are not B, some A are not B, कुछ ए बी नहीं है, स्ट्रक्चर आपको इस प्रकार से बनता हुआ यहाँ पे दिखाई दे रहा है। और इसमें जो मैं सबसे पहला conclusion डिस्कस करना चाहूंगा वो ये है कि some B are not A, यानी कि conclusion नंबर 6। तो अगर some A are not B आपको स्टेटमेंट में दिया गया है, conclusion में आपसे पूछ लिया गया some B are not A, यानी कि आपको दिया गया है कुछ ए बी नहीं है और आपसे पूछा जा रहा है कुछ बी ए नहीं है, तो आप में से कितने लोगों को लगता है कि यह बात सही है वो भी कमेंट करके बताएं, और कितने लोगों को लगता है कि यह बात गलत है वो भी कमेंट करके बताएं। इससे पहले कि मैं आपको बताऊं, आपको क्या करना है, एटलीस्ट कमेंट करके बताना है। और मैं हर एक सेशन में बोलता हूं कि आपके कमेंट हमारे लिए बेहद खास हैं, और प्रयास यही होता है कि हम आपको कमेंट के थ्रू क्या करें, रिप्लाई करें। आपके सारे डाउट्स जो भी यहाँ पे देखने को मिलते हैं उन डाउट्स को हम कमेंट के थ्रू कोशिश ये होती है कि रिप्लाई करें। साथ ही साथ आपको हम टेलीग्राम ग्रुप का भी एक ऑप्शन दे दिया गया है, जहां पे आप क्या कर सकते हैं, आप अपने डाउट्स को हमारे साथ शेयर कर सकते हैं, हमारे साथ डिस्कस कर सकते हैं, और उन डाउट्स को भी हम लोग आपको टेलीग्राम ग्रुप के माध्यम से ही क्लियर करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने क्या कहा आपको बताना, अगर आपसे निष्कर्ष में पूछा जाए कुछ बी ए है तो ये बात कितने लोगों को लगती है कि सही है और कितने लोगों को लगती है गलत है। ठीक है, अब यहाँ पे हम लोग रीजन जानेंगे कि यह बात सही है कि गलत है, सही है तो क्यों सही है और गलत है तो क्यों गलत है। ठीक है, तो पहले स्टार्ट करेंगे सम ए आर बी से। कुछ ए क्या है, बी है, दिया गया है some A are not B और पूछा जा रहा है आपसे सम ए आर बी। इसी प्रकार अगर यहाँ पे हम बात करें सम बी आर ए की, ऑल ए आर बी और ऑल बी आर ए, यानी कि हर एक चीज को डिस्कस करेंगे, लेकिन जो सबसे पहले मैंने पूछा है आ जाते हैं उस पर, यानी कि some B are not A पे कुछ बी ए नहीं है। तो आप में से बहुत सारे बच्चों का I hope कि यहाँ पे जो आंसर आया होगा वो ये आया होगा कि ये बात सही है, लेकिन मैं आपको बताता हूँ कि ये बात सही नहीं है। इसको हम लोग बोलेंगे कांट से। क्यों बोलेंगे कांट से, रीजन भी दूंगा। मैंने कहा मान लेते हैं ये क्या है, फैमिली ए, मान लेते हैं ये क्या है, फैमिली ए, और फैमिली ए का ये क्या है कि छोटा सा मेंबर है, यानी कि कोई एक सदस्य है, कोई एक बच्चा है, जिसका झगड़ा किससे हो जाता है, फैमिली बी से हो जाता है। जिसका झगड़ा किससे हो जाता है, फैमिली बी से हो जाता है।
और अगले दिन क्या है, फैमिली ए के यहाँ आलीशान पार्टी है, दावत है, ठीक है। तो बताओ फैमिली ए फैमिली बी को इनवाइट कर सकती है या नहीं? फैमिली ए फैमिली बी को इनवाइट कर सकती है या नहीं? तो आप कहोगे बिल्कुल कर सकती है। तो हमने कहा मान लेते हैं कि अगले दिन फैमिली ए के यहाँ दावत है और फैमिली ए ने फैमिली बी को इनवाइट कर लिया और फैमिली बी पूरी की पूरी यहाँ पे पहुँच गई और दबा के खाना शुरू कर दिया, और फैमिली ए का जो ये छोटा सा सदस्य था यानी कि जिसका झगड़ा था वो अलग होकर के देख रहा है। और अगर हम बात करें यहाँ पे स्टेटमेंट की some A are not B, तो बताओ some A are not B exist कर रहा है कि नहीं कर रहा है? यानी कि अभी भी आप देख सकते हैं कि कुछ ए बी नहीं है, लेकिन पूरी की पूरी फैमिली बी यानी कि पूरा का पूरा जो बी का हिस्सा है वो ए का पार्ट हो सकता है। पूरा का पूरा बी ए का पार्ट, मैं क्या बोल रहा हूं, है ऐसा नहीं, हो सकता है, पॉसिबिलिटी बन सकती है। यानी कि जब हम बोलेंगे क्या some B are not A, तो आप कहोगे कांट से। क्यों? क्योंकि बी का पार्ट ए का हिस्सा है या नहीं है, या हम निश्चित तौर पे नहीं कह सकते। यानी कि पूरा का पूरा बी जो है वो ए का पार्ट हो भी सकता है, बी का कुछ हिस्सा ए का पार्ट हो सकता है, या हो सकता है बी का कोई भी हिस्सा ए का पार्ट ना हो। क्यों ना हो? क्योंकि अगर इस बच्चे का झगड़ा हो गया, फैमिली ए ने क्या किया, बच्चे को सपोर्ट किया और पूरी की पूरी फैमिली का झगड़ा हो गया, तब तो फैमिली बी ए का पार्ट नहीं होगी। यानी कि जितनी इस बात की संभावना है कि फैमिली बी ए के घर में दावत खाने आ सकती है, उतनी ही इस बात की संभावना है कि फैमिली ए इस बच्चे का सपोर्ट करे और फैमिली बी को इनवाइट ना करे, यानी कि पूरी की पूरी फैमिली का क्या हो, आपस में झगड़ा हो, ठीक है। तो अगर मैं बात करूं यहाँ पे conclusion की, some B are not A की, तो यहाँ पे हम क्या बोलेंगे, कांट से। और अगर ये बात समझ में आ गई तो सारे के सारे निष्कर्ष आपको अब समझ में आने वाले हैं बिल्कुल आसानी से। जब हम बात करेंगे सम ए आर बी की, यानी कि ए के इस हिस्से को छोड़ दिया जाए तो बाकी का कोई भी पार्ट ए का जो है वो बी का पार्ट हो सकता है। इसको ऐसे भी समझ सकते हैं, हमने कहा ये टीम इंडिया है, ये टीम ऑस्ट्रेलिया है। टीम इंडिया के एक प्लेयर मान लेते हैं विराट कोहली का झगड़ा किससे हो गया, टीम ऑस्ट्रेलिया से या किसी प्लेयर से हो गया, तो क्या पूरी की पूरी टीम उनके साथ खेलने नहीं जाएगी? बिल्कुल जाएगी। यानी कि ये आ सकते हैं, आप देखते हैं आईपीएल में बहुत सारे आपके अलग अलग देशों के प्लेयर आते हैं और साथ में खेलते हैं, पार्टिसिपेट करते हैं। हाँ, इंडिविजुअल किसी का झगड़ा है तो वो अलग बात है, ठीक है। तो उसी प्रकार अगर हम यहाँ पे बात करें सम ए आर बी की, तो कुछ ए क्या है, बी है, तो हम क्या बोलेंगे, कांट से। क्यों? क्योंकि यहाँ पे हमें ये पता है कि ए का कुछ हिस्सा बी नहीं है, लेकिन बाकी का पार्ट ए का बी हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है, डिपेंड करता है। मैंने कहा ना इस बच्चे की क्रेडिट पर डिपेंड करता है कि बच्चे को फैमिली ने सपोर्ट कर दिया तो ऑब्वियस सी बात है कोई भी ए फिर बी से बात करने नहीं जाएगा, यानी ए के किसी भी हिस्से का रिलेशन बी के साथ नहीं होगा। लेकिन यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है कि ए का कुछ हिस्सा बी है, तो हम क्या बोलेंगे, कांट से, यानी कि हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता। हमें केवल क्या पता है कि नेगेटिव इंफॉर्मेशन पता है कि ए का कुछ हिस्सा बी नहीं है, यानी कि कुछ हिस्से के बारे में पता है तो डेफिनेटली नहीं होगा, बाकी का पार्ट हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता। इसी प्रकार अगर हम बी की बात करें तो बी का पूरा का पूरा हिस्सा ए का पार्ट हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है, यानी कि बी के किसी भी हिस्से के बारे में जानकारी नहीं कि वो ए का पार्ट होगा या फिर नहीं होगा, होगा तो क्यों होगा, कैसे पॉसिबल स्ट्रक्चर बनेगा, सब कुछ यहाँ पे आपको डायग्राम की हेल्प से दर्शाया गया है, ठीक है। तो जब हम बात करेंगे सम ए आर बी की तो आप बोलोगे कांट से, लेकिन यहीं पर अगर आपसे इस प्रकार से पूछा जाता है कि some A being B is a possibility, तो आप क्या कहोगे, ट्रू, यानी कि ए का कुछ हिस्सा बी का पार्ट हो सकता है, तो ये बात क्या है, सत्य है। लेकिन जब आपसे बोला जा रहा है सम ए आर बी तो आप क्या बोलोगे, कांट से, यानी कि ऐसा हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता। क्यों? क्योंकि यहाँ पे जब आपसे बोला जा रहा है, इस भाषा को समझिए, कुछ ए बी है और कुछ ए बी हो सकते हैं, दोनों में फर्क है, ठीक है। तो कुछ ए बी है तो आप क्या कहोगे, कांट से, लेकिन जब बोलेगा कुछ ए बी हो सकते हैं तो आप क्या बोलोगे, ट्रू। क्यों? क्योंकि पॉसिबिलिटी है, हो सकते हैं, ठीक है। इसी प्रकार जब आपसे बोला जा रहा है सम बी आर ए, कुछ बी क्या है, ए है, तो यहाँ पे भी आप कहेंगे कांट से, यानी कि ऐसा हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता। फिर आपसे बोला जा रहा है ऑल ए आर बी, पूरा का पूरा ए क्या हो जाए, बी हो जाए, तो यहाँ पे भी आपने देखा कि ये बच्चा अभी भी फैमिली बी का पार्ट नहीं है, यानी कि अभी भी ये बी से बात नहीं कर रहा है, अभी भी ये बी के साथ पार्टिसिपेट नहीं कर रहा है, इसका रिलेशन अभी भी किसका है, नो का रिलेशन है किसके साथ में, बी के साथ में, यानी कि ये हिस्सा कभी भी बी का पार्ट नहीं हो सकता। और जब तक ये हिस्सा बी का पार्ट नहीं होगा तब तक पूरा का पूरा ए कभी भी बी का पार्ट नहीं हो सकता। अगर आपने पूरे के पूरे ए को बी का पार्ट बना लिया तो some A are not B यहाँ पे एग्जिस्ट नहीं करेगा, जो कि आपने इस वाले में देखा था, तो इस वाले में जाके आप देख सकते हैं, ठीक है। यानी कि जब आपसे बोला जा रहा है ऑल ए आर बी, सभी ए बी हो जाए, तो इसकी संभावना भी नहीं बनेगी। क्यों? क्योंकि ए का ये वाला पार्ट कभी भी बी का हिस्सा नहीं होगा, यानी कि ये बात क्या है, डेफिनेटली फॉल्स है, ये बात बिल्कुल क्या है, गलत है। फिर बोला जा रहा है ऑल बी आर ए, सभी बी क्या है, ए है, सभी के सभी बी क्या है, ए है, तो इसकी एक संभावना बनती है, यानी कि सभी के सभी बी ए हो सकते हैं, तो यहाँ पे हम क्या बोलेंगे, कांट से। और देखिए मैंने कहा कि पैरेलली हम यहाँ पे क्या सीखते चल रहे हैं, पॉसिबल, यानी कि हम बात करें अगर conclusion की, जो पॉसिबिलिटी वाले conclusion बनते हैं उनको तो हम लोग यहाँ पे सीखते चल ही रहे हैं, साथ ही साथ इन्हीं पॉसिबिलिटीज के हेल्प से ही, यानी कि इन कांट से ही आप क्या सीखेंगे, आइदर केस, यानी कि आइदर केस जब भी बनेगा तो आपके conclusion दोनों इंडिविजुअली क्या होंगे, फॉल्स होंगे। फॉल्स कैसे होंगे, डेफिनेटली फॉल्स नहीं होंगे, यानी कि कांट से वाले केसेस होंगे, और वहीं पे आपका आइदर केस बनेगा। क्यों बनेगा, कैसे बनेगा, विद रीजन हम लोग सब कुछ समझते हुए चलेंगे। नेक्स्ट वन अगर मैं बात करूं सम ए आर not B, कुछ ए बी नहीं है, तो ये बात क्या है, सत्य है। मैंने कहा कि जैसे कि आपका स्टेटमेंट क्या हो रहा है, conclusion में रिपीट हो रहा है, तो ये बात क्या हो जाएगी, ट्रू हो जाएगी।
अच्छा ये एक रह गया था, अच्छा इसको तो हमने डिस्कस किया है, सम या not be, ठीक है। सम या not be को मैंने ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है, यानी कि कुछ ए बी नहीं, ये क्या हो जाएगा, कांड से हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है। फिर हम बात करेंगे नो ए आर बी की, कोई भी ए बी ना हो, तो मैंने कहा ऑब्वियस सी बात है कि ए का जो रिमेनिंग हिस्सा है वो बी का पार्ट हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता। अगर रिमेनिंग हिस्सा नहीं हुआ तो नो ए आर बी भी क्या हो जाएगा आपका, पॉसिबिलिटी बनेगी, यानी कि इसको भी हम क्या कहेंगे, कांड से। यानी कि अगर फैमिली ए ने बच्चे को सपोर्ट कर दिया और फैमिली बी को इन्वाइट नहीं किया, फैमिली बी से झगड़ा कर लिया, तो ऑब्वियस सी बात है उस केस में एक संभावना बनेगी। ऐसा भी आपको देखने को मिल सकता है कि कोई भी ए का पार्ट बी ना हो, तो नो ए आर बी भी हम क्या कहेंगे, कांड से, और नो बी आर ए भी हम क्या कहेंगे, कांड से, यानी कि इसकी भी संभावना है कि कोई भी बी ए का पार्ट ना हो, ठीक है। यानी कि जितना किसी भी चीज़ के होने की संभावना है उतना ही उस बात के ना होने की भी संभावना बनी रहेगी। अभी कॉन्सेप्ट थोड़ा सा बचा हुआ है, पेशेंसफुली अगर आपने कॉन्सेप्ट देख लिया, सीख लिया, तो बिलीव करिए क्वेश्चन को समझने में आपको कोई भी कठिनाई नहीं होगी। हम लोग क्वेश्चन पे भी आएंगे। लास्ट वन अगर हम बात करें नो ए आर बी की, कोई भी ए क्या नहीं है, बी नहीं है, ठीक है। तो नो ए आर बी की अगर हम बात करें तो इसको ऐसे समझो, ये हो गई टीम इंडिया, और इस टीम का नाम मुझे बताने की जरूरत नहीं है, कमेंट बॉक्स में आप लोग कमेंट करके बताइएगा। यानी कि अभी टीम इंडिया का कोई भी प्लेयर, वही जो आप समझ रहे हैं, ठीक है, हाँ सही, टीम पाकिस्तान के साथ पार्टिसिपेट नहीं करेगा, ना ही टीम पाकिस्तान का कोई भी प्लेयर टीम इंडिया के साथ क्या करेगा, पार्टिसिपेट करेगा। यानी कि पूरी की पूरी फैमिली ए का झगड़ा किससे है, फैमिली बी के साथ है। फैमिली ए का कोई भी मेंबर फैमिली बी के साथ पार्टिसिपेट करने नहीं जा रहा, ना ही फैमिली बी का कोई मेंबर फैमिली ए के साथ पार्टिसिपेट करने जा रहा है। तो यहाँ पे फैमिली ए का कोई भी हिस्सा बी का हिस्सा नहीं हो सकता और फैमिली बी का कोई भी हिस्सा फैमिली ए का हिस्सा नहीं हो सकता। यानी कि यहाँ पे रिलेशन जो है किसका है, नो का रिलेशन है। तो फटाफट से आ जाते हैं conclusion पे। चलिए conclusion की अगर मैं बात करूं, यहाँ पे आपसे बोला जा रहा है सम ए आर बी, कुछ ए क्या है, बी है। तो ऑब्वियस सी बात है अगर यहाँ पे आप कुछ ए आर बी, कुछ ए को अगर क्या बनाओगे, बी का हिस्सा बनाओगे, सम ए आर बी को अगर यहाँ पे आप स्ट्रक्चर ड्रॉ करोगे तो वहां पे आप देखोगे कि no A R B exist नहीं करेगा, यानी कि इसका पॉसिबल स्ट्रक्चर भी नहीं बनाया जा सकता, इसकी संभावना भी नहीं हो सकती। तो ये बात क्या है, डेफिनेटली फॉल्स है। सम ए आर बी यहाँ पे आपको देखने को नहीं मिलेगा। इसी प्रकार अगर हम बात करें सम बी आर ए की, तो ऑब्वियस सी बात है जब ए का कोई हिस्सा बी में नहीं जाएगा तो बी का कुछ हिस्सा ए कैसे हो सकता है, यानी कि ये बात अगर हम कहें तो ये भी क्या है, डेफिनेटली फॉल्स है। ऑल ए आर बी की अगर हम बात करें तो यह बात भी निश्चित तौर पे क्या होगी, गलत होगी, और ऑल बी आर ए भी क्या होगा, डेफिनेटली फॉल्स हो जाएगा।
अब अगर मैं बात करूं some A are not B की, कि कुछ हिस्सा ए का बी नहीं है, ठीक है, कुछ हिस्सा ए का बी नहीं, यानी कि अगर हम कहें 100% ए are not B, अगर हम कहें 100% ए are not B, अगर ये बात आपको दी गई है और आपसे बोला जा रहा है 10% ए are not B, तो यह बात भी क्या हो जाएगी, वैलिड हो जाएगी, यानी कि यह बात भी आपकी सही होगी, क्योंकि अगर 100% ए are not B है तो 10% ए are not B भी क्या हो जाएगा आपका, सही हो जाएगा, यानी कि सम ए are not B भी क्या होगा, सही होगा। इन the same way अगर हम कहें कि 100% बी are not a, तो 10% बी are not a अगर बोला जाएगा तो यह बात भी क्या हो जाएगी आपकी, वैलिड हो जाएगी, यानी कि यह बात भी क्या हो जाएगी, सही हो जाएगी। No A R B statement आपका conclusion में रिपीट हो रहा है, सही है। और जब नो का रिलेशन है का बी के साथ तो ऑब्वियस सी बात है बी का भी नो का रिलेशन होगा किसके साथ में, ए के साथ में, यानी कि ये बात भी क्या हो जाएगी, सही हो जाएगी। तो ये बेसिक चार आपके जो स्टेटमेंट थे इनके लिए बनने वाले अलग अलग कंक्लूजन्स को हम लोगों ने यहाँ पे डिस्कस किया with possible structure and possible diagrams. अब यहाँ पे कुछ बेसिक बनने वाले क्वेश्चंस को हम लोग डिस्कस करेंगे। आप हमारे साथ साथ क्या करेंगे, स्ट्रक्चर को ड्रॉ करते चलेंगे और उसके बाद हम लोग आएंगे एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चंस पे, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगली स्लाइड पे। तो अब हम लोग यहाँ पे बात करेंगे कुछ बेसिक क्वेश्चंस की। क्वेश्चन मैं यहाँ पे एक लैंग्वेज में लिख रहा हूँ और दोनों लैंग्वेज में मैं यहाँ पे आपको बोल दे रहा हूँ, तो जिनको भी लगता है कि हिंदी में लिखना है या इंग्लिश में लिखना है, अगर मैं जिस भी लैंग्वेज में लिख रहा हूँ उसके दूसरे लैंग्वेज में मैं बोल भी रहा हूँ, आप साथ साथ क्या करेंगे, लिखते हुए चलेंगे। तो सबसे पहले अगर मैं यहाँ पे क्वेश्चन की बात करूँ, सबसे पहला बिल्कुल बेसिक सा क्वेश्चन, बेसिक से स्टार्ट करते हैं। मैंने कहा स्टेटमेंट है ये हो गया आपका स्टेटमेंट, ठीक है। हमने कहा some A are B, some B are C, ये हो गया आपका स्टेटमेंट। अब हम बात करेंगे conclusion की। तो सबसे पहले क्या करना है, हमको स्ट्रक्चर ड्रॉ करना है और इसके बाद मैं स्ट्रक्चर पे ही आपसे अलग अलग conclusion यहाँ पे डिस्कस करूंगा। तो अगर हम बात करें, ये आपको अगर स्टेटमेंट में दिया गया है सम ए आर बी और यहाँ पे आपको दिया गया है सम बी आर सी, तो बात कर लेते हैं हम लोग स्ट्रक्चर की। सबसे पहले इसका स्ट्रक्चर किस प्रकार से हमें ड्रॉ करना है। तो स्ट्रक्चर की अगर हम बात करें तो ये हो जाएगा आपका ए, ये हो जाएगा आपका बी, और ये हो गया आपका बी का कुछ हिस्सा सी। और हम लोग यहाँ पे कुछ पॉसिबल स्ट्रक्चर भी बना करके, क्योंकि अभी तक हम लोगों ने सिंगल स्टेटमेंट में ही पॉसिबल स्ट्रक्चर्स बनाए, यहाँ पे भी हम लोग पॉसिबल स्ट्रक्चर्स बना करके देखेंगे कि कैसे आपके स्टेटमेंट्स क्या करते हैं, एग्जिस्ट करते हैं। तो कुछ क्वेश्चंस पे हम लोग इसकी प्रैक्टिस करेंगे और इसके बाद जो भी आपके पॉसिबिलिटी वाले क्वेश्चंस बनेंगे वहां पे डायरेक्ट हम लोग पॉसिबल स्ट्रक्चर्स बना करके देखेंगे। तो यदि मैं यहाँ पे अगर आपसे कहूँ सम ए आर सी, conclusion की अगर हम बात करें, सम ए आर सी, या अगर हम दूसरे conclusion की बात करें ऑल बी आर सी, या अगर हम बात करें ऑल सी आर ए, यहाँ पे तीन कंक्लूजन्स हैं, तीनों ही कंक्लूजन्स आपको बताने हैं। यहाँ पे इनका आंसर क्या होगा और जो आपके conclusion यहाँ पे वैलिड होंगे उनकी भी बात हम करेंगे, लेकिन यहाँ पे हम केवल और केवल पहले इसके बारे में चर्चा करेंगे कि इसका पॉसिबल स्ट्रक्चर हम कैसे बनाते हैं, ठीक है। तो अगर मैं बात करूं यहाँ पे सम ए आर सी की कि कुछ ए क्या है, सी है, यानी कि यहाँ पे हम बोल रहे हैं ए दोस्त है बी का, बी दोस्त है सी का, और हमसे पूछा जा रहा है कि ए और सी क्या है, दोस्त हैं, तो हम क्या कहेंगे यहाँ पे, हम कहेंगे कांट्स, यानी कि ए और सी दोस्त हो भी सकते हैं और नहीं भी हो सकते हैं। तो यानी कि आप कह रहे हैं कि हो सकते हैं, तो कैसे हो सकते हैं, जरा इसका पॉसिबल स्ट्रक्चर भी तो बना के देख लिया जाए। तो चलो इसका पॉसिबल स्ट्रक्चर भी बना के देख लेते हैं कि अगर यहाँ पे सम ए आर सी हम कह रहे हैं हो सकते हैं तो कैसे हो सकते हैं और वहां पे आपका जो स्टेटमेंट है वो कैसे एग्जिस्ट करेगा। तो इससे पहले कि मैं इसका स्ट्रक्चर बनाऊं तो एक ही स्ट्रक्चर में हम लोग यहाँ पे सारी बातों को समझ लेंगे। यानी कि हम लोग इसका स्ट्रक्चर बनाते हैं इस वाले conclusion के लिए कि ऑल सी आर ए, यानी कि सी सभी के सभी सी क्या है, वो ए का पार्ट है, तो हम क्या बोलेंगे इसको कांट से, क्यों? क्योंकि ए का कुछ हिस्सा बी है ये हमें पता है, बी का कुछ हिस्सा सी है ये हमें पता है, लेकिन पूरा का पूरा सी ए है, हम क्या बोलेंगे कांट से, यानी कि हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता। तो हो सकता है तो कैसे हो सकता है, किस प्रकार हो सकता है, और अगर हम इसका स्ट्रक्चर बनाते हैं तो क्या यहाँ पे स्टेटमेंट एग्जिस्ट करेगा, तो बिल्कुल एग्जिस्ट करेगा, इसके बारे में हम लोग चर्चा करेंगे। तो एग्जाम में यदि आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा तो आपको स्ट्रक्चर किस प्रकार से बनाना है, इस प्रकार से बनाना है। पॉसिबिलिटी वाले अगर आपसे पूछेगा तो पॉसिबल स्ट्रक्चर कैसे बनाना है उसके बारे में चर्चा कर रहा हूं। हालांकि यहाँ पे आपको बनाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, केवल आवश्यकता है तो हमारे साथ जुड़े रहने की, बेसिक को बिल्कुल आराम से इत्मीनान से समझने की, और साथ ही साथ यहाँ पे मैं आपको सफिशिएंट नंबर ऑफ क्वेश्चंस भी प्रैक्टिस करा दूंगा। साथ ही साथ आपको प्रैक्टिस सीट में भी क्वेश्चन सफिशिएंट मिल जाएंगे प्रैक्टिस करने के लिए। इसके अलावा अगर हम बात करें तो हम लोग टेलीग्राम पे एक और इनिशिएटिव लेने जा रहे हैं।
जो कि आपका होने वाला है क्विज से रिलेटेड, यानी कि आपको एवरी डे एक सर्टेन टाइम पे हम बात करें अगर पर्टिकुलर सब्जेक्ट के क्विजेस प्रोवाइड कराई जाएंगी, जो कि आपके अपकमिंग एग्जाम में कहीं ना कहीं जो आपका स्पीड है और जो रिवीजन है टॉपिक को लेकर के वो बेहतर तरीके से हो सके, इसके ऊपर हम लोग काम कर रहे हैं। जैसा कि आपको अभी तक टेस्ट सीरीज़ का कोई माध्यम नहीं मिल पा रहा है हमारी ओर से, हमारी तरफ से, हालांकि मैंने आप लोगों को सजेस्ट जरूर किया था कि जो भी आपके पास अवेलेबल रिसोर्सेज हैं वहाँ से आप टेस्ट सीरीज़ लगा सकते हैं, ले सकते हैं, ठीक है। तो कम से कम हम लोग क्या करेंगे, टेलीग्राम पे डेली बेसिस पे क्विजेस सॉल्व करेंगे, जहां पे हम लोग नंबर ऑफ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे, जिससे आपकी स्पीड भी क्या हो सके, बूस्टअप हो सके। हालांकि उसके कुछ क्राइटेरियाज हैं जो कि आपको टेलीग्राम के माध्यम से ऑलरेडी मैसेज के थ्रू प्रोवाइड करा दिए गए हैं, ठीक है। चलिए, तो अगर मैं बात करूं इसके पॉसिबल स्ट्रक्चर की कि ऑल ए आर सी, हालांकि अगर हम बात करें conclusion की सम ए आर सी की तो हम क्या बोलेंगे इसको, कांड से। ऑल बी आर सी की बात करें तो बी और सी में सम ए आर बी का रिलेशन जो हम लोगों ने अभी प्रीवियस पढ़ा था वैसा ही देखने को मिल रहा है, इसको भी हम क्या बोलेंगे, कांड से। और अगर आपसे बोला जा रहा है ऑल ए आर सी तो इसको भी हम बोलेंगे कांड से। तो कांड से क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि इनकी एक पॉसिबिलिटी है, हर एक conclusion की एक पॉसिबिलिटी है, इसकी संभावना, इसलिए हम इसको बोल रहे हैं कांड से, ठीक है। यानी कि अगर यहाँ पे आपको क्वेश्चन में मार्क करना होता है ऑप्शन कौन सा ऑप्शन सही है, तो हम क्या करेंगे, नन is true या नन फॉलोज, ठीक है, कोई भी फॉलो नहीं करता या कोई भी सत्य नहीं है, ठीक है। चलिए अब बात कर लेते हैं पॉसिबल स्ट्रक्चर की। पॉसिबल स्ट्रक्चर की बात करें तो अगर बोला जा रहा है ऑल सी आर ए, सारे के सारे सी क्या है, ए है, और हमें पता था सम ए आर बी और सम बी आर सी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, अगर हम आपसे बोले सम ए आर बी तो स्ट्रक्चर में बताओ सम ए आर बी आपको दिखाई दे रहा है कि नहीं दिखाई दे रहा, तो आप कहोगे बिल्कुल दिखाई दे रहा है। अगर हम बोले सम बी आर सी दिखाई दे रहा है कि नहीं दिखाई दे रहा, तो सम बी आर सी भी आपको दिखाई दे रहा है। यानी कि एक ऐसा पॉसिबल स्ट्रक्चर बनाया जा सकता है जहां पे आपके स्टेटमेंट क्या कर रहे हैं, एग्जिस्ट कर रहे हैं। साथ ही साथ अगर हम बात करें conclusion की, तो conclusion में जो बात आपसे पूछी गई है वह भी सत्य हो रही है। तो यानी कि अगर यहाँ पे पॉसिबिलिटी शब्द हम जोड़ देंगे, संभावना शब्द हम जोड़ देंगे, तो यह बात क्या हो जाएगी, बिल्कुल सत्य हो जाएगी। मैंने इस वाले को क्यों पिक किया, क्योंकि इस वाले से आप सारे के सारे यहाँ पे वैलिड, यहाँ पे देख सकते हैं वैलिड होते हुए आपको दिखाई देंगे, specially first one, second one के लिए अलग से हमें ड्रॉ करना पड़ेगा, ठीक है। यहाँ पे अगर मैं बात करूँ सम ए आर सी, तो यहाँ पे देखो ए का भी कुछ हिस्सा क्या है, सी हम बोल सकते हैं, ठीक है। सम ए आर सी भी यहाँ पे आपका एग्जिस्ट कर रहा है। अगर हम बात करें सेकंड वन की, ऑल बी आर सी, तो अगर हम पूरे के पूरे बी को क्या बना दें, सी बना दें, और सम ए आर को क्या बना दें, बी बना दें, तो बताओ ये बात वैलिड हो रही कि नहीं हो रही है। यानी कि सम ए आर बी यहाँ पे एग्जिस्ट कर रहा है कि नहीं कर रहा है, और सम बी आर सी भी क्या कर रहा है, एग्जिस्ट कर रहा है। तो अगर यहाँ पे पॉसिबिलिटी के केस में आपसे पूछा जाएगा कि all B being C is a possibility, तो आप क्या कहेंगे, ये बात क्या है, सत्य है। यहाँ पे अगर इस प्रकार से पूछ लिया जाएगा all C being A is a possibility, सभी के सभी सी के ए होने की संभावना है, तो क्या हो जाएगा, ये सत्य हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब बात कर लेते हैं यहाँ पे एक और क्वेश्चन की। लिखिए फटाफट से स्टेटमेंट। स्टेटमेंट की बात करें तो all A are B, all B are C, all C are D और नो C R E। ये हो गया आपका स्टेटमेंट। तो पहले स्टेटमेंट के लिए हम लोग क्या करेंगे, स्ट्रक्चर ड्रॉ करेंगे, फिर इनसे बनने वाले कंक्लूजन्स की हम लोग यहाँ पे चर्चा करेंगे। तो फटाफट से स्ट्रक्चर बना लेते हैं ऑल ए आर बी के लिए। तो ये हो जाएगा सभी के सभी ए क्या हो गए, बी हो गए। फिर बना लेते हैं सभी के सभी बी क्या है, सी है। तो सभी के सभी बी क्या हो गए, सी हो गए। सभी के सभी सी क्या हो गए, डी हो गए। और कोई भी सी क्या नहीं है, ई नहीं है, तो कोई भी सी ई नहीं है। ये हो गया आपका स्ट्रक्चर। अब यहाँ पे हम लोग चर्चा करेंगे पूछे जाने वाले या बनने वाले अलग अलग कंक्लूजन्स के बारे में। तो सबसे पहले अगर हम conclusion की बात करें तो यहाँ पे बहुत सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को भी हम लोग जानेंगे और फिर कुछ बातें हम लोग नोट करके भी यहाँ पे लिखने वाले हैं, ठीक है। तो अगर मैं बात करूं यहाँ पे सबसे पहले अगर मैं आपसे बोलूं कि ऑल ए आर सी, सभी के सभी ए क्या है, सी है। चलो लिखता चल रहा हूं conclusion, all A R C. दूसरा अगर मैं बोलूं ऑल बी आर डी, फिर अगर मैं बोलूं सम सी आर ए, फिर मैं बोलूं सम डी आर ए, फिर अगर मैं आपसे बोलूं ऑल बी आर ई। और जितने भी अभी मैं बेसिक यहाँ पे आपसे conclusion पूछ रहा हूँ, पॉसिबिलिटी लगा के भी इनको हम लोग यहाँ पे देखेंगे। ऑल बी आर ई, फिर अगर मैं पूछूं all E R A, no B R E, no E R D और नो Some D are not E. तो इतने यहाँ पे conclusions पे हम लोग क्या करेंगे, डिस्कशन करेंगे इस दिए गए स्टेटमेंट पे, ठीक है। तो सबसे पहले अगर हम यहाँ पे बात करें तो जैसे कि पूछा जा रहा है आपसे ऑल ए आर सी, यानी कि सभी के सभी ए क्या है, सी है। तो यह बात हमें बिल्कुल क्लियरली दिखाई दे रही है कि सभी के सभी ए क्या है, सी है, यानी कि ये बात क्या हो जाएगी यहाँ पे, ट्रू हो जाएगी, यानी कि सही हो जाएगी, ठीक है। नेक्स्ट वन अगर हम बात करें ऑल बी आर डी, तो ऑल बी आर डी भी क्या हो जाएगा आपका यहाँ पे, सही हो जाएगा, यानी कि सभी के सभी बी क्या है, डी है। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज समझिए कि अगर यहाँ पे हमने आपसे बोला है ऑल ए आर सी, तो ये बात क्या है, सही है। इसी की जगह पे हमने आपसे बोला होता सम ए आर सी, तो ये बात भी क्या होती, सही हो जाती है। यानी कि अगर 100% ए आर क्या है, सी है, तो ऑब्वियस सी बात है 10% ए आर भी सी क्या हो जाएगी, बात सही हो जाएगी। तो ध्यान दीजिए जब हम छोटे सर्कल से बड़े सर्कल की ओर जाएंगे, यानी कि हम यहाँ पे छोटे मेंबर से बड़े मेंबर की ओर जाएंगे, तो यहाँ पे सम का रिलेशन भी आपका क्या हो जाएगा, ट्रू हो जाएगा, एज वेल एज ऑल का रिलेशन भी क्या हो जाएगा, ट्रू हो जाएगा। इन the same way जब हम यहाँ पे बोलते हैं सम सी आर ए, तीसरे की अगर मैं बात करूं सम सी आर ए, सी का कुछ हिस्सा क्या है, ए है, तो ये बात भी क्या है आपकी, सही है। लेकिन ध्यान दीजिए जब हम बड़े मेंबर से छोटे मेंबर की ओर आएंगे तो सम का रिलेशन तो क्या हो जाएगा, ट्रू हो जाएगा। सम का रिलेशन तो क्या हो जाएगा, ट्रू हो जाएगा, लेकिन ऑल का रिलेशन क्या बनेगा यहाँ पे, कांट से। ऑल का रिलेशन क्या बनेगा, कांट से। तो आप कहोगे ऑल का रिलेशन कांट से बन रहा है, it means possibility true होगी, तो बिल्कुल पॉसिबिलिटी ट्रू होगी। कैसे ट्रू होगी इसके बारे में भी हम लोग चर्चा करेंगे पूछे गए conclusions के बेस पर। जैसा कि यहाँ पे बोला जा रहा है सम डी आर ए, यानी कि डी का कुछ हिस्सा ए है, तो ये बात क्या हो जाएगी, सही हो जाएगी। क्यों? क्योंकि हम बड़े सर्कल से छोटे सर्कल की ओर आ रहे हैं। नेक्स्ट वन यहाँ पे आपसे बोला जा रहा है ऑल बी आर ई, सभी के सभी बी क्या है, ई है। तो जो चीज ट्रू है वहां पे हम पॉसिबिलिटी की बात नहीं करेंगे, जहां पे हमारा आंसर कांट से आएगा वहां पे हम पॉसिबिलिटी की बात करेंगे। तो जैसा कि सबसे पहले पॉसिबिलिटी की बात यहाँ पे अगर हम करें, जब हम बड़े सर्कल से छोटे सर्कल की ओर आते हैं तो हम क्यों बोलते हैं यहाँ पे कांट से, इसके बारे में हम लोग यहाँ पे चर्चा करने वाले हैं। तो जैसे कि अगर हम बात करें ऑल बी आर ई की, कि सभी के सभी बी क्या है, ई है। तो ध्यान दीजिए झगड़ा किससे है, झगड़ा है फैमिली के बड़े मेंबर से, यानी कि अगर हम बात करें बी और सी के कंपैरिजन की तो सी क्या है, फैमिली का बड़ा मेंबर है। झगड़ा किससे, फैमिली के बड़े मेंबर से है, और अगर फैमिली के बड़े मेंबर से झगड़ा है तो ऑब्वियस सी बात है छोटा मेंबर कभी भी उस दूसरी फैमिली का पार्ट नहीं हो सकता, यानी कि बी लाख चाहे किसको, ई को, ठीक है, बी लाख चाहे किसको, ई को, कि हम ई के साथ बात कर लें, ई लाख चाहे कि हम बी के साथ बात कर लें, लेकिन इनके बीच में कोई भी रिलेशन पॉसिबल नहीं, यानी इनके बीच में नो का ही रिलेशन रहेगा, यानी कि बी कभी भी ई का पार्ट नहीं हो सकता, ई कभी भी बी का पार्ट नहीं हो सकता। एक ही संभावना बनती है, अगर आप संभावना की बात करेंगे तो एक ही संभावना बनती है, सी क्या करेगा, बी को घर से धक्के मार के बाहर निकाल देगा, फिर उसके बाद कहेगा चाहे बात करो चाहे घर बसाओ, ठीक है, जो करना है वो करो, हमसे मतलब नहीं है। यानी कि वहां पे आपका स्टेटमेंट फिर एग्जिस्ट नहीं करेगा, इसकी कोई पॉसिबिलिटी भी नहीं बनेगी। स्टेटमेंट नहीं एग्जिस्ट करेगा तो ऑब्वियस बात है पॉसिबिलिटी भी नहीं बनेगी। यानी कि अगर हम बात करें फैमिली के बड़े मेंबर से झगड़ा है तो फैमिली का छोटा मेंबर कभी भी उसका पार्ट नहीं हो सकता। यानी कि ऑल बी आर ई अगर बोला जा रहा है तो ये बात क्या हो जाएगी, डेफिनेटली फॉल्स हो जाएगी। और यहीं पे अगर आपसे बोला जाता नो बी आर ई तो ये बात क्या हो जाती, फिर सही हो जाती। अगर यहाँ पे आपसे बोला जाता नो बी आर ई तो ये बात क्या हो जाती, ट्रू हो जाती। क्यों ट्रू हो जाती, क्योंकि बी का कोई भी हिस्सा ई का पार्ट कभी भी नहीं हो सकता, ठीक है। इन the same way जब यहाँ पे आपसे बोला जा रहा है ऑल ई आर ए, सभी के सभी ई क्या हो जाएं, ए हो जाएं, तो भैया ई को ए होने के लिए पहले सी का पार्ट होना पड़ेगा जो कि पॉसिबल ही नहीं है। तो ये बात भी क्या हो जाएगी, डेफिनेटली फॉल्स। यानी कि अगर यहाँ पे आपसे बोला जाता नो ई आर ए तो ये बात क्या हो जाती, डेफिनेटली ट्रू हो जाती, ठीक है। नेक्स्ट वन अगर हम यहाँ पे आपसे पूछे नो बी आर ई, जो कि ऑलरेडी मैंने आपको बता दिया यहाँ पे नो बी आर ई, तो ये बात क्या हो जाएगी, सही हो जाएगी। नो बी आर ई क्या हो जाएगा यहाँ पे, वहीं से हटा देते हैं। चलिए अगर आपसे पूछा जाएगा नो बी आर ई तो ये बात क्या है यहाँ पे सही है, यानी कि यहाँ पे भी हम इसको ट्रू कर देते हैं। नेक्स्ट वन अगर हम बात करें नो ई आर डी, कोई भी ई क्या नहीं है, डी नहीं, तो इससे पहले हम इसको समझ लेते हैं some D are not E को, some D are not E को समझ लेते हैं तो ये बात आपको आसानी से समझ में आ जाएगी। यानी कि मैंने कहा जब फैमिली के बड़े मेंबर से झगड़ा है तो फैमिली का छोटा मेंबर कभी भी उसका पार्ट नहीं हो सकता। लेकिन जब हम बात करेंगे डी और सी के कंपैरिजन की तो डी क्या है, फैमिली का बड़ा मेंबर है। और इसको समझने के लिए आप लोगों ने जिस भी कॉपी में नोट किया है सम या not be को, वहां पे उठा के आप देखिए। तो अगर इसको हम इस प्रकार से बनाएं, ये हो गया आपका डी और ये हो गया आपका सी, यानी कि सी को अगर हम कहें सी क्या है, डी का सम पार्ट है, यानी कि some D are not E, तो some A are not B वाला स्ट्रक्चर आपको यहाँ पे बनता हुआ दिखाई दे रहा होगा। यानी कि some D are not E की अगर हम बात करें, डी का कुछ हिस्सा ई नहीं है, तो ये बात क्या है, बिल्कुल सही है। और जब डी का कुछ हिस्सा क्या नहीं है, ई नहीं है, तो हम यह नहीं कह सकते कि ई का भी कुछ हिस्सा डी नहीं, यानी कि पूरा का पूरा ई आपका डी का पार्ट हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। यानी कि यहाँ पे बोला जा रहा है नो ई आर डी, कोई भी ई डी नहीं है, तो ये बात क्या हो जाएगी, कांट से हो जाएगी। क्यों कांट से हो जाएगी, क्योंकि इसकी संभावना बनेगी। तो यहाँ पे हम लोग पॉसिबल स्ट्रक्चर बना के देख लेते हैं। यानी कि अगर हम बनाएं, यहाँ पे अगर हम बना लेते हैं किसको, ई को, और ये हो गया ई का झगड़ा किससे, सी से। इसको भूल जाइए थोड़ी देर के लिए। तो बताइए all A are B exist कर रहा है, all B are C exist कर रहा है, no C R E exist कर रहा है, साथ ही साथ ऑल सी आर डी भी एग्जिस्ट कर रहा है। लेकिन यहाँ पे अगर आप ध्यान देंगे तो पूरा का पूरा ई जो है वो डी का पार्ट हो गया। यानी कि अगर हम बात करें जब छोटे मेंबर का झगड़ा है तो बड़ा मेंबर क्या हो सकता है, जिसके साथ भी झगड़ा है उसका पार्ट हो सकता है, सम पार्ट। और जिसके साथ झगड़ा है वो अगर चाहे बड़े मेंबर के साथ तो वो पूरा का पूरा बड़े मेंबर का पार्ट हो सकता है, जो कि आपने किसमें देखा, some A are not B में भी देखा। ठीक है, तो ये हो गई कुछ बेसिक बातें। अब यहाँ पे जो चीज रह गई थी, यानी कि जब हमने कहा कि बड़े सर्कल से छोटे सर्कल की ओर आते हैं तो यहाँ पे सम का रिलेशन क्या होता है, ट्रू होता है, ऑल का रिलेशन होता है कांड से। तो कैसे कांड से होता है, यानी कि अगर बोल रहे हैं हम यहाँ पे कांड से, इसकी एक पॉसिबिलिटी भी बननी चाहिए। यानी कि अगर हम यहाँ पे कहेंगे ऑल डी आर ए तो आप कह रहे हैं कांड से, तो क्यों कांड से, कैसे इसको हम बना सकते हैं, तो देखो ऐसे बना सकते हैं, A equals to B equals to C equals to D, यानी कि सभी के सभी ए क्या है, बी है, सभी के सभी बी क्या है, सी है, सभी के सभी सी क्या है, डी है। तो यहाँ पे अगर हम बोलेंगे ऑल डी आर ए तो बताओ बात सही है कि नहीं है, तो यहाँ पे बात बिल्कुल सही होती हुई नजर आएगी, यानी कि इसकी एक पॉसिबिलिटी बनती है। तो इस बात को भी आप लोग यहाँ पे नोट करके लिख लेंगे। और अगली इंपॉर्टेंट बात जो यहाँ पे आपको नोट करके लिखनी है, यहाँ पे अगर आपसे पूछा जाएगा at least, at most, few, a few, frequently, of frequently, oftenly, 90%, 10%, 99% बोल दिया जाए या फिर 0.01% बोल दिया जाए, ठीक है, कुछ भी इस प्रकार के आपको वर्ड दिखाई देते हैं तो यहाँ पे हम लिखेंगे नोट करके। मान लो आगे आपको रेयरली, इस प्रकार के जो भी वर्ड आपको दिखाई देंगे तो हम यहाँ पे लिखेंगे all are considered as some. हम सभी को क्या मान के चलेंगे, सम मान के चलेंगे, यानी कि कुछ मान के चलेंगे। ठीक है, 90% बोल दिया जाए, 10% बोल दिया जाए, तो सभी को हम क्या मान के चलेंगे, कुछ मान के चलेंगे। यानी कि जो हम स्ट्रक्चर या जो भी हमारा conclusion सम के लिए बनता है वही conclusion हम इन दिए गए वर्ड्स के लिए बनाएंगे। यानी आपको बोला जाएगा अगर 90% ARB, 90% A R B। तो ऐसे नहीं बना लेना है कि एकदम हम परेशान हैं, 90% तो 90% नाप के तौल के ही क्या बने, ए का पार्ट बी बने, ऐसा हमें नहीं करना। यानी कि आराम से रिलैक्स मोड में जैसे आप ए का बी के साथ सम ए आर बी बनाते थे वैसे ही आपको बनाना है, ज़्यादा टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। तो ये होगी कुछ बेसिक बातें। यहाँ पे एक और क्वेश्चन की हम लोग बात करेंगे, एक और क्वेश्चन की हम लोग यहाँ पे चर्चा करेंगे। चलिए, ऐसा तो नहीं हो गया हो कि अगर हम आपसे पूछें मेल हो कि फीमेल तो आप कह दो कांड से, ऐसी स्थिति तो नहीं हो गई है, ठीक है, समझने के हालात में है। चलिए, तो अगले अगर हम यहाँ पे स्टेटमेंट की बात करें तो यहाँ पे अगर हम आपसे बोलें ऑल क्रिकेटर are, थोड़ा सा स्पेस चाहिए होगा तो ऊपर से लिखते हैं। स्टेटमेंट की बात करें तो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे ऑल क्रिकेटर्स are mail, फिर हम लोग लिखेंगे ऑल क्रिकेटर्स are players, फिर हम लोग लिखेंगे सम प्लेयर्स are women. चलो, ये हमने लिखा एक स्टेटमेंट। तो सबसे पहली जो यहाँ पे समस्या आएगी, सबसे पहली समस्या क्या आएगी, तो पहले तो आपको क्या करना, आराम से वीडियो को पॉज करिए, इसके लिए एक स्ट्रक्चर बनाइए, और जो आपने स्ट्रक्चर बनाए हैं वो कितने प्रकार से स्ट्रक्चर बनेंगे तो उसकी भी हम यहाँ पे चर्चा कर लेते हैं कि आप लोगों के स्ट्रक्चर किस किस तरीके से यहाँ पे बनने वाले हैं, और अगर आपने गलत स्ट्रक्चर बना लिया तो वहाँ पे क्या समस्याएं आने वाली है इसके बारे में हम बात करेंगे। तो कुछ लोगों के स्ट्रक्चर इस प्रकार से बने होंगे, ऑल क्रिकेटर्स are mail, फिर यहाँ पे बोला गया है ऑल क्रिकेटर्स are players, तो ये हो जाएगा प्लेयर्स, और सम प्लेयर्स are women, यानी कि ये हो जाएगी आपकी वुमेन। पहला स्ट्रक्चर ये बना होगा आप लोगों का। दूसरा क्या स्ट्रक्चर देखने को मिलेगा, तो ऑल क्रिकेटर्स are, ये हो गए क्रिकेटर्स, ये आप लोगों ने बना लिया होगा प्लेयर्स, ये आप लोगों ने बना लिया होगा मेल, और ये आप लोगों ने बना लिया होगा वुमेन। थर्ड वन की अगर हम बात करें, जो कि इसका एक्चुअल स्ट्रक्चर बनना चाहिए था वो इस प्रकार से बनेगा।
और ये हो जाएगी आपकी वुमेन, जो एक्चुअल स्ट्रक्चर आपका बनना चाहिए था। तो आप कहेंगे कि अगर हमने स्ट्रक्चर इस प्रकार से बना लिया तो क्या दिक्कत है, स्ट्रक्चर इस प्रकार से अगर बना लिए तो क्या दिक्कत है, और अगर सही स्ट्रक्चर बनाते तो इनसे वो किस प्रकार अलग होता। तीनों की ही हम यहाँ पे चर्चा करेंगे। तो इसको समझने के लिए यहाँ पे हम आते हैं conclusion पे, यानी कि सभी क्रिकेटर्स क्या हैं, मेल हैं, पुरुष हैं। सभी क्रिकेटर्स क्या हैं, खिलाड़ी हैं। फिर यहाँ पे आपसे बोला जा रहा है सम प्लेयर्स are women, यानी कुछ प्लेयर क्या है, महिलाएं हैं। तो अगर आपने स्ट्रक्चर इस प्रकार से बनाया होता और यहाँ पे अगर हम आपसे conclusion पूछते कि सभी पुरुष क्या हैं, प्लेयर हैं, यानी कि सभी पुरुष क्या हैं, प्लेयर्स हैं, all males are players, ठीक है। conclusion की मैं बात कर रहा हूं। यहां पे अगर मैं आपसे conclusion पूछता ऑल प्लेयर्स are mail या फिर सम मेल्स are women, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कि अगर हम बात करें जो इसका एक्चुअल डायग्राम बनना चाहिए, जो बनाने का सही तरीका है, अगर आप इस प्रकार से बनाते तो इन तीनों ही कंक्लूजन्स की हम लोग यहाँ पे चर्चा करेंगे कि आपका आंसर वहां पे क्या बनता। तो जब हम बात करेंगे ऑल मेल्स are player की, तो यहाँ पे आप देखेंगे कि मेल का कुछ हिस्सा क्या है, प्लेयर है। लेकिन जब हम बात करेंगे ऑल मेल्स are player की, तो हम बोलेंगे कांड से, जो कि आपका एक्चुअल आंसर बनता। लेकिन यहाँ पे ये आंसर आपका क्या बनता हुआ नजर आएगा, ट्रू बनता हुआ नजर आएगा, यानी कि एग्जाम में आपका क्वेश्चन क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। यहाँ पे अगले conclusion की अगर हम बात करें ऑल प्लेयर्स are mail, सभी प्लेयर्स क्या है, मेल है, तो यहाँ पे आपका conclusion क्या होता हुआ नजर आ रहा है, ट्रू नजर आता हुआ रहा है। जबकि यहाँ पे अगर हम बात करें तो ऑल प्लेयर्स are mail क्या हो जाएगा, यहाँ पे कांट से बनेगा, यानी कि ये क्वेश्चन भी आप एग्जाम में क्या करके आते, गलत करके आते, अगर आपने स्ट्रक्चर गलत बनाया होता तो। यानी कि ऑल मेल्स are player यहाँ पे आपने अगर इस प्रकार से बना होता तो गलत करते, और ऑल प्लेयर्स are mail अगर इस प्रकार से बना होता तो आपका यहाँ पे आंसर गलत आता, जो कि एक्चुअल आपके स्ट्रक्चर में आंसर क्या आएगा, कांट से आएगा। कांट से कैसे आएगा इसकी भी चर्चा करेंगे। Some males are women, male का कुछ हिस्सा क्या है, वुमेन है, जो कि यहाँ पे आपका सही होता हुआ नजर आएगा। जबकि यहाँ पे वुमेन की अगर हम बात करें तो मेल में क्या हो जाएगा, कांट से हो जाएगा, ठीक है। इसके बारे में भी हम चर्चा करेंगे कि वुमेन मेल कैसे होने लगी, कब से होने लगी, ठीक है। तो हम आ जाते हैं इसके एक्चुअल स्ट्रक्चर पे, जो कि यहाँ पे हमें बनाना था। तो इन जो रॉन्ग स्ट्रक्चर इसको पहले हम क्या कर देते हैं, यहाँ पे रिमूव कर देते हैं।
ये सभी के सभी आपके क्या है, पॉसिबल स्ट्रक्चर्स हैं। जो यहाँ पे आपके बचे हुए थे ये क्या थे, पॉसिबल स्ट्रक्चर थे, यानी कि बनाए जा सकने वाले डायग्राम थे। और बनाए जा सकने वाले डायग्राम के केस में आप केवल और केवल पॉसिबिलिटी वाले conclusions को ही ट्रू या फॉल्स कह सकते हैं। एक्चुअल conclusion जो आपसे पूछे जाते हैं उनको आप ट्रू या फॉल्स नहीं कह सकते, यानी कि जो आपने अभी तक बनाए ये क्या थे, पॉसिबल स्ट्रक्चर्स, ठीक है। अब यहाँ पे अगर मैं आपसे कहूँ conclusion, all women being cricketer is a possibility. Possibility वाले भी आपको क्वेश्चन कई प्रकार से अलग अलग लैंग्वेज में देखने को मिलेंगे, जैसे कि बोलेगा all womens can be cricketers, all womens being cricketer is a possibility, ठीक है। तो अलग अलग लैंग्वेज में भी आपको देखने को मिलेंगे। तो केवल आपको यहाँ पे संभावना को पहचानना है कि ये संभावना की बात कर रहे हैं, यानी कि संभावना के बारे में यहाँ पे हमसे पूछा जा रहा है। तो जैसे ही हमने कहा all women being cricketer is a possibility, तो आपके दिमाग में आएगा कि वुमेन को अगर हम क्रिकेटर का पार्ट बनाते हैं तो सबसे पहले वुमेन को हमें क्या बनाना पड़ेगा, मेल बनाना पड़ेगा। और जो कि एक पॉसिबिलिटी अगर हम बात करें तो इसकी संभावना भी नहीं है। लेकिन मैंने आपको पहले ही बताया था कि भैया अपना दिमाग नहीं लगाना है, इसमें जो भी बातें कही गई उसको परम सत्य मान लेना है। अपना दिमाग लगाएंगे अगर आप तो सिलॉक्स तो आपसे फिर नहीं होने वाला है, ठीक है। यानी कि ए को बी बनाने में कोई तकलीफ नहीं थी, बी को सी बना रहे थे कोई तकलीफ नहीं थी। जब मैंने कहा कि सभी चींटियां हाथी हैं तो आपको कोई तकलीफ नहीं हुई, जब मैंने कहा सभी घोड़े गधे हैं तो आपको कोई तकलीफ नहीं हुई। लेकिन यहाँ पे जब हम बात करें वुमेन को मेल बनाने की तो आपको तकलीफ क्यों हो रही भाई, किस बात की तकलीफ हो रही है? जैसा कहा गया, मान लीजिए इसको बना करके देखते हैं, अगर यहाँ पे स्टेटमेंट आपका एग्जिस्ट करता है मतलब पॉसिबिलिटी क्या हो जाएगी, ट्रू हो जाएगी। तो बना के अगर हम यहाँ पे इसको देखें, चलो इसका एक पॉसिबल स्ट्रक्चर बना के देखते हैं फटाफट से कि क्या इसका पॉसिबल स्ट्रक्चर बनाया जा सकता है जहां पे आपका स्टेटमेंट क्या करे, एग्जिस्ट करे। तो बिल्कुल बनाया जा सकता है। सारे के सारे वुमेन्स को क्या बनाना है, क्रिकेटर बनाना है, कोई दिक्कत नहीं है। ये हो गए क्रिकेटर, ये हो गए आपके वुमेन। सारे के सारे क्रिकेटर्स क्या है, मेल हैं, तो चलो भैया वुमेन को भी मेल हो जाने दो, कोई तकलीफ की बात नहीं है। और ये हो गया आपका प्लेयर, ठीक है। अब बताओ यहाँ पे ऑल क्रिकेटर्स are mail, सारे के सारे क्रिकेटर्स मेल है, ये बात दिखाई दे रही है कि नहीं दिखाई दे रही? तो बिल्कुल दिखाई दे रही है। ऑल क्रिकेटर्स are player, सारे के सारे क्रिकेटर्स क्या हैं, प्लेयर्स हैं, यह बात भी यहाँ पे बिल्कुल सत्य हो रही है। साथ ही साथ अगर हम बात करें सम प्लेयर्स are women's, तो बताओ प्लेयर का कुछ हिस्सा वुमेन है कि नहीं है, तो ये बात भी क्या हो रही है, सत्य हो रही है। यानी कि इसका अगर एक पॉसिबल स्ट्रक्चर बनाया जा सकता है और पॉसिबिलिटी के साथ में कोई भी यहाँ पे आपसे निष्कर्ष पूछा गया है तो वह निष्कर्ष क्या हो जाएगा, ट्रू हो जाएगा। और अगर यहाँ पे हम पॉसिबिलिटी वर्ड हटा देंगे तो क्या हो जाएगा, कांट से। तो स्ट्रक्चर कैसे अलग अलग प्रकार से आपको बनाने हैं वह भी आपने देखा। अब हम लोग आएंगे मुद्दे पे, यानी कि अब हम लोग बात करेंगे यहाँ पे क्वेश्चन की कि क्वेश्चन किस प्रकार से कैसे पूछे जाते हैं, हमें स्ट्रक्चर कैसे बनाना होता है, और साथ ही साथ पॉसिबिलिटी वाले जो क्वेश्चन आपसे पूछे गए एग्जाम में उनकी भी हम लोग यहाँ पे चर्चा करेंगे। तो चलिए आते हैं हम लोग सीधे किस पे, क्वेश्चन पे। SSC CHSL 2020 में पूछा गया प्रश्न है। यहाँ पे हम फटाफट से क्वेश्चन को सॉल्व करने के अभी बिल्कुल हालत में आ चुके हैं, आसानी से हम क्वेश्चन को बना सकते हैं। तो अगर आपने बेसिक को स्किप किया, सीधे क्वेश्चन पे आए, तो कहीं ना कहीं आगे चल के जब हम बात करेंगे आइदर केस की, जब हम बात करेंगे ओनली अ फ्यू की, यहाँ पे हालांकि ओनली पर बेस्ड क्वेश्चन भी आपको देखने को मिलते हैं बैंकिंग के एग्जाम में, ऑल बट नन बट, तो हर एक चीज को हम लोग कवर करेंगे। और इसके बाद कोशिश ये होगी कि एक बार आपसे लाइव सेशन में जुड़ा जाए, जहां पे डायरेक्टली आप हमारे साथ कम्युनिकेट कर सके, और उस लाइव सेशन में यानी कि एक मैराथन क्लास टाइप का होगा, जहां पे हम क्या करेंगे, पूरे के पूरे सिलॉग्स के ऑल टाइप्स जो भी आपके कॉन्सेप्ट्स बनते हैं syllogism में, हर एक कॉन्सेप्ट को, हर एक टाइप के बनने वाले क्वेश्चन को बिल्कुल डिटेल में डिस्कस करेंगे, आराम से इत्मीनान के साथ में आपके साथ में कम्युनिकेट करते हुए, ठीक है। चलिए तो भैया सेशन अच्छा लगा हो तो कम से कम अभी तक अगर आप हमारे साथ जुड़े हुए हैं, सेशन अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर जरूर करें, ठीक है। चलिए बात करते हैं यहाँ पे सभी निर्देशक अभिनेता हैं, सभी निर्देशक क्या है, अभिनेता है। तो स्ट्रक्चर की अगर मैं बात करूं तो मैं इंग्लिश वाला यहाँ पे जो भी आपको लिखा हुआ इन्फॉर्मेशन है उसको देख करके स्ट्रक्चर बना रहा हूं। तो ऑल डायरेक्टर्स are actors, और हिंदी इंग्लिश कुछ मिसमैच हो तो इग्नोर मानना, क्योंकि मैं यहाँ पे इंग्लिश वाला देख के बना रहा हूँ, हालांकि यहाँ पे मिसमैच देखने को आपको नहीं मिलेगा। ऑल डायरेक्टर्स are actors, तो सारे के सारे डायरेक्टर्स क्या हैं, एक्टर्स हैं। फिर अगर हम बात करें नो एक्टर is producer, कोई भी एक्टर क्या नहीं है, प्रोड्यूसर नहीं है। फिर बात करें तो ऑल कोरियोग्राफर्स are director, यानी कि सारे के सारे जो कोरियोग्राफर्स हैं वो भी क्या है, डायरेक्टर्स हैं। तो यहाँ पे हम रख देते हैं किसको, कोरियोग्राफर्स को, ठीक है। अब हम बात करेंगे किसकी, निष्कर्ष की। तो यहाँ पे बोला जा रहा है नो कोरियोग्राफर is producer, कोई भी कोरियोग्राफर प्रोड्यूसर नहीं है। तो मैंने कहा देखना क्या है कि झगड़ा किसका है, तो झगड़ा बड़े मेंबर का है, तो ऑब्वियस सी बात है छोटा मेंबर भी उसका पार्ट नहीं हो सकता, यानी कि ये बात बिल्कुल क्या है, सही है कि कोई भी कोरियोग्राफर प्रोड्यूसर नहीं है, कोई भी कोरियोग्राफर निर्माता नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट वन अगर हम बात करें यहाँ पे सम एक्टर्स are choreographer, यानी कि कुछ एक्टर क्या है, कोरियोग्राफर है। तो मैंने कहा जब बड़े सर्कल से छोटे सर्कल की ओर आएंगे तो सम वाला क्या होता है, ट्रू होता है, और ऑल वाला क्या होता है, कांट से होता है। रीजन भी मैंने हर एक का डिस्कस किया है बिल्कुल डिटेल में, ठीक है। तो यहाँ पे बोला जा रहा है सम एक्टर्स are choreographers, तो ये बात भी क्या है, बिल्कुल सही है। नेक्स्ट वन आपसे पूछा जा रहा है no director is a producer, कोई भी डायरेक्टर क्या नहीं है, प्रोड्यूसर नहीं है, यानी कि झगड़ा किससे है, बड़े मेंबर से, तो छोटा मेंबर उसका पार्ट नहीं हो सकता। डायरेक्टर क्या है, छोटा मेंबर, यानी कि ये बात भी क्या हो जाएगी, सही हो जाएगी।
बात करें दिए गए विकल्पों की, तो आपको कौन सा वाला विकल्प चुनना है, तो यहाँ पे आप विकल्प चुनेंगे ऑल the conclusion follow, यानी कि सभी conclusion क्या करते हैं, अनुसरण करते हैं, सभी निष्कर्ष अनुसरण करते हैं। ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। अब शुरुआत होती है यहां से आपकी बारी कि आप यहाँ पे हमें बताएंगे कि पूछे गए प्रश्नों में से कितने क्वेश्चंस के आंसर आपके सही आए। ठीक है, चलिए बात कर लेते हैं अगले पूछे गए प्रश्न की। अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूं तो बिल्कुल इजी सा क्वेश्चन है, some A are B some B are C। कुछ ए क्या है बी है और कुछ बी क्या है सी है, इसको हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर भी चुके हैं। यानी कि conclusion की अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है सम ए आर सी, तो आप क्या बोलेंगे कांट से, और सम सी आर बी बोलेंगे तो ये क्या हो जाएगा, ट्रू हो जाएगा, यानी कि ओनली conclusion टू फॉलोज। बिल्कुल ईजी सा क्वेश्चन था। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। SSC CHSL का क्वेश्चन फिर से आपकी स्क्रीन पे आ चुका है। अगले क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो यहाँ पे बोला जा रहा है ऑल पॉलीगन्स are angles, सभी पॉलीगन्स क्या है, एंगल्स हैं। नेक्स्ट वन आपसे बोला जा रहा है ऑल एंगल्स are diagonals, सारे के सारे एंगल्स क्या हैं, डायगोनल्स हैं। फिर आपसे बोला जा रहा है all cubes are decagons, all cubes are decagons, यानी कि यहाँ पे अभी ना तो हमारे पास क्यूब है ना तो डेकागॉन है। तो आगे की इंफॉर्मेशन पढ़ लेते हैं। No diagonal is a cube, कोई भी डायगोनल क्या नहीं है, क्यूब है, क्यूब नहीं है, कोई भी डायगोनल क्यूब नहीं है। और यहाँ पे फोर्थ वन आपको दिया गया था ऑल क्यूब्स are decagon, यानी कि सारे के सारे क्यूब्स क्या है, डेकागन है। चलिए, तो अगर हम बात करें यहाँ पे conclusion की, यानी कि हम बात करें यहाँ पे अगर निष्कर्ष की, तो निष्कर्ष में आपसे पूछा गया है सम डायगोनल्स are polygons, कुछ डायगोनल्स क्या है, पॉलीगन्स है। तो डायगोनल और पॉलीगन का रिलेशन देखें तो यहाँ पे हम बड़े सर्कल से कहाँ आ रहे हैं, छोटे सर्कल की ओर, तो सम वाला क्या होता है, ट्रू होता है, और ऑल वाला क्या होता है, कांट से होता है। इसको हम लोगों ने ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है। तो पहला तो यहाँ पे अनुसरण कर रहा है, पहला तो यहाँ पे आपका फॉलो कर रहा है। नेक्स्ट वन अगर हम बात करें यहाँ पे ऑल डायगोनल्स are decagons, सारे के सारे डायगोनल्स क्या हो जाएंगे, डेकागन हो जाएंगे। तो डायगोनल का पार्ट जो है अगर आप देखेंगे तो क्यूब के साथ में क्या है, नेगेटिव है। फैमिली के छोटे मेंबर के साथ में इनका नो का रिलेशन है, लेकिन बड़े मेंबर के साथ में ये पूरा का पूरा पार्ट हो सकता है। यानी कि अगर आप यहाँ पे ध्यान देंगे तो some A are not B वाला आपका कॉन्सेप्ट बन रहा है, यानी कि ऑल डायगोनल्स are, अगर हम डेकागन्स की बात करें तो हम इसको बोलेंगे कांट से, ये फॉलो नहीं करेगा। और यहाँ पे SSC में अगर हम बात करें तो कहीं पे भी आप कांट से वाला जो है आपका उसका दिक्कत नहीं आएगी जब तक कि आपसे आइदर और का केस नहीं पूछा जाएगा। ठीक है, पॉसिबिलिटी के केस में आप थोड़ा सा स्ट्रगल करेंगे, इसलिए यहाँ पे अगर हम बात करें कांट से ही इसको हम समझते चलेंगे, ठीक है। तो बोला जा रहा है कि जब ऑल डायगोनल्स are decagons, तो पूरे के पूरे डायगोनल्स अगर डेकागन्स की बात करें तो हो भी सकते हैं और नहीं भी हो सकते हैं, इसलिए हम इसको क्या बोलेंगे, कांट से। क्यों? क्योंकि डायगोनल का जो झगड़ा है वो किसके साथ में, क्यूब के साथ में, यानी कि डेकागन के छोटे मेंबर के साथ में, फैमिली के छोटे मेंबर के साथ में, तो बड़े मेंबर के साथ ये पूरा का पूरा पार्ट इसका हो सकता है। नो पॉलीगन is cone, कोई भी पॉलीगन क्या नहीं है, कोन नहीं है। तो अगर हम बात करें यहाँ पे पॉलीगन की, तो ये है आपका पॉलीगन, ये है आपका कोन। झगड़ा किसका है, बड़े मेंबर से, तो ऑब्वियस सी बात है पॉलीगन भी आप ये क्यूब था या कोन था, एक सेकंड, ये क्यूब था, एंगल था, कोन था, कुछ मिसिंग है, एक second. All polygons are angles, all angles are diagonals, all cones are cube. अच्छा एक मिसिंग है, इसको मैं फिर से करा देता हूँ, इस क्वेश्चन को मैं फिर से करा देता हूँ, ठीक है। स्ट्रक्चर यहाँ पे ऑल पॉलीगन्स are angles, सारे के सारे पॉलीगन्स क्या हैं, एंगल्स हैं। फिर आपसे बोला गया ऑल एंगल्स are diagonals, सारे के सारे एंगल्स क्या हैं, डायगोनल्स हैं। ऑल कोन्स are cube, तो ना तो कोन का इंफॉर्मेशन है ना तो क्यूब का। फिर बोला जा रहा है ऑल क्यूब्स are decagons, ना तो क्यूब का है ना तो डेकागन का है, तो नो डायगोनल is cube, कोई भी डायगोनल आपका क्यूब नहीं है, तो क्यूब को हम बना लेंगे यहाँ पे, क्यूब मिल गया। अब यहाँ पे आपसे बोला जा रहा है ऑल कोन्स are cube, सारे के सारे जो कोन्स हैं वो क्या है, क्यूब हैं, तो ये हो जाएगा आपका कोन का पार्ट। और यहाँ पे आपसे बोला जा रहा है ऑल कोन्स are cube, फिर ऑल क्यूब्स are decagons, सारे के सारे क्यूब्स क्या है, डेकागन्स है। चलिए conclusion की अगर हम बात करें तो सम डायगोनल्स are polygons, तो सम डायगोनल्स are polygons क्या हो जाएगा आपका, ट्रू हो जाएगा। फिर ऑल डायगोनल्स are decagons, सारे के सारे डायगोनल्स क्या है, डेकागन्स है, तो डायगोनल का झगड़ा किससे है, डेकागन के छोटे फैमिली मेंबर से, यानी कि ये क्या हो सकता है, डेकागन का पार्ट हो सकता है, तो यहाँ पे हम बोलेंगे कांड से। नेक्स्ट वन की अगर हम बात करें तो यहाँ पे बोला गया नो पॉलीगन is cone, कोई भी पॉलीगन आपका कोन नहीं है, तो झगड़ा किससे है, बड़े मेंबर से है। किससे है, यहाँ पे भी आपके बड़े मेंबर से झगड़ा, यहाँ पे भी बड़े मेंबर से झगड़ा, तो छोटे मेंबर कभी भी एक दूसरे का पार्ट नहीं हो सकते, यानी कि ये बात क्या है, बिल्कुल सही है कि कोई भी पॉलीगन आपका कोन का पार्ट नहीं हो सकता, एज वेल एज आपका क्यूब का भी पार्ट नहीं होगा। फिर हम बात करें तो सम क्यूब्स are angle, कुछ क्यूब्स क्या है, एंगल है। तो अगर हम क्यूब की बात करें तो क्यूब का झगड़ा किसके साथ में है, फैमिली के बड़े मेंबर के साथ में, यानी कि छोटे मेंबर का कभी भी पार्ट नहीं हो सकता, तो ये बात क्या हो जाएगी, डेफिनेटली फॉल्स हो जाएगी। आंसर की बात करें तो आंसर हो जाएगा यहाँ पे ओनली conclusion 1 एंड 3, यानी कि ऑप्शन नंबर 4 क्या हो जाएगा, only conclusion 1 and 3 follows, जो कि आपको ऑप्शन नंबर डी में दिया गया है।
चलिए बात कर लेते हैं अगले पूछे गए प्रश्न की। फटाफट से स्ट्रक्चर बनाइएगा और सभी को कमेंट करके बताना है कि पूछे गए प्रश्नों में से आपके कितने प्रश्न के उत्तर सही सही आए। अगले यदि यहाँ पे हम बात करें स्टेटमेंट की तो बोला जा रहा है ऑल बैग्स are pencils, सारे के सारे बैग्स क्या हैं, पेंसिल्स हैं। फिर आपसे बोला जा रहा है ऑल पेंसिल्स are pens, सारे के सारे पेंसिल्स क्या हैं, पेन है। चलिए conclusion की बात करें तो बोला जा रहा है ऑल बैग्स are pen, सारे के सारे बैग क्या है, पेन है, ये बात सही है। ऑल पेन्स are bag, सारे के सारे पेन क्या है, बैग है, ये हो जाएगा कांड से। पॉसिबिलिटी की बात करें कैसे बनेगा तो B equals to pencil equals to pen, ठीक है। पॉसिबिलिटी की अगर हम बात करें तो इस प्रकार से बनेगा, यानी कि क्या हो जाएगा, ओनली conclusion वन फॉलोज, क्या हो जाएगा, इस पूछे गए क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। आते हैं अगले क्वेश्चन पे। नो टी is coffee, कोई भी टी कॉफी नहीं है। नेक्स्ट वन की बात करें तो सम कॉफी are shake, कुछ कॉफी क्या है, शेक है। conclusion की बात करें तो some tea are not shake, कुछ टी क्या शेक का पार्ट नहीं है, तो हम बोलेंगे कांट से। क्यों कांट से? क्योंकि टी का अगर हम बात करें यहाँ पे नो का रिलेशन है किसके साथ में, कॉफी के साथ में, जबकि ये पूरा का पूरा शेक का पार्ट हो सकता है, इसलिए हम इसको बोलेंगे कांट से। कैसे हो सकता है ये भी देख लो। अगर हम बात करें ये हो गया कॉफी, ये हो गया शेक और ये हो गया आपका पूरा का पूरा टी, और हमने कहा कोई भी टी कॉफी नहीं है, यानी कि no tea is coffee exist कर रहा है। फिर उसके बाद अगर हम बात करें सम शेक और कॉफी, ये भी एग्जिस्ट कर रहा है, तो ये हो गया इसका पॉसिबल स्ट्रक्चर, इसलिए हमने यहाँ पे बोला कांट से। चलिए अगले conclusion की बात करें तो some shake are not tea, कुछ शेक टी नहीं है, तो ये बात क्या हो जाएगी, सही हो जाएगी। कैसे सही हो जाएगी? क्योंकि अगर हम बात करें कोई भी टी कॉफी नहीं है तो ऑब्वियस सी बात है कोई भी कॉफी टी भी नहीं है, ये बात भी क्या होगी, सही होगी। और अगर आप ध्यान दें तो कॉफी का ये जो सम पार्ट है ये शेक के साथ में जो शेयर कर रहा है ये पार्ट भी डेफिनेटली टी नहीं होगा, यानी कि शेक का सम पार्ट टी नहीं है, ये बात क्या है, बिल्कुल सही है। तो ये क्या हो जाएगा आपका ट्रू, यानी कि आंसर की बात करें तो हो जाएगा ओनली conclusion टू फॉलोज। ठीक है, चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगले यदि मैं यहाँ पे प्रश्न की बात करूं तो बोला है some apples are not fruit, कुछ एप्पल्स फ्रूट नहीं है, यानी कि some A are not B का रिलेशन यहाँ पे आपका बन रहा है। Some apples are not fruit, all fruits are healthy, सारे के सारे फ्रूट्स क्या है, हेल्दी है। ठीक है, अगर हम बात करें नो एप्पल is fruit, कोई भी एप्पल फ्रूट नहीं है, तो ये बात क्या हो जाएगी, कांट से। क्यों? क्योंकि कुछ हिस्से का झगड़ा है, जो रिमेनिंग पार्ट है वो इसका हिस्सा हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है, तो इसको हम बोलेंगे कांट से। फिर आपसे बोला जा रहा है some apples are not healthy, कुछ एप्पल हेल्दी नहीं, तो इसको भी हम बोलेंगे कांट से। क्यों? क्योंकि पूरा का पूरा जो एप्पल है इसका, इसके सम पार्ट का भी अगर हम बात करें ना तो झगड़ा किसके साथ में, फ्रूट के साथ में। जबकि हम बात करें पूरा का पूरा apple as well as this particular part can be the part of healthy, यानी कि यहाँ पे भी हम बोलेंगे कांट से।
यानी कि पूरा का पूरा एप्पल का पार्ट हेल्दी का हिस्सा हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता, इसलिए हम यहाँ बोलेंगे कांट से। आंसर की बात करें तो क्या हो जाएगा, neither conclusion 1 nor 2 follows. Next one, all rugs are blankets, सारे के सारे जो रग्स हैं वो क्या है, ब्लैंकेट। फिर हम बात करें तो ऑल ब्लैंकेट्स are pillows, सारे के सारे जो ब्लैंकेट हैं वो क्या है, पिलोज हैं। And some blankets are frames, कुछ ब्लैंकेट्स जो है वो क्या है, फ्रेम है। ठीक है, बात कर लेते हैं conclusion की। तो बोला जा रहा है, चलिए conclusion की अगर हम बात करें तो बोला जा रहा है ऑल पिलोज are rugs, सारे के सारे जो पिलोज हैं वो क्या है, रग्स है। तो मैंने कहा जब बड़े सर्कल से छोटे की ओर आओगे तो केवल सम का रिलेशन क्या होगा, ट्रू होगा। ऑल की बात करें तो बोलेंगे कांट से। नेक्स्ट वन की बात करें तो सम पिलोज are rugs, कुछ पिलोज क्या है, रग्स हैं। तो यहाँ पे देखो ऑल वाला हो गया कांट से और सम वाला हो जाएगा true. All rugs are frames, सारे के सारे रग्स क्या है, फ्रेम्स है। तो हम इसको बोलेंगे कांट से। क्यों? क्योंकि रग्स की बात करें तो ये फ्रेम का हिस्सा हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता, क्योंकि इनके बारे में हमें डायरेक्ट रिलेशन नहीं दिया गया है। अब हम बात कर लेते हैं इसकी पॉसिबिलिटी की कि कैसा हम स्ट्रक्चर बनाएं कि रग्स पूरा का पूरा पार्ट हो जाए किसका, फ्रेम का, और स्टेटमेंट भी आपका एग्जिस्ट करे। क्यों मैं ऐसा करूं? क्योंकि इससे आपका कहीं ना कहीं एक बेस तैयार होगा किसके लिए, आइदर केस के लिए एज वेल एज पॉसिबिलिटी पर बेस्ड पूछे गए क्वेश्चंस के लिए। ठीक है, तो अगर हम इसके पॉसिबल स्ट्रक्चर की बात करें तो करना कुछ नहीं था, ये तो आपने बना लिया होगा कॉपी पे। अब पॉसिबल स्ट्रक्चर भी देख लो कि क्यों मैंने कहा कांट से, यानी कि इसको अगर हम इस प्रकार से बना लेते फ्रेम को, तो देखो all rugs are blanket true है, all blanket are pillows true है, फिर some blankets are frames true है, और एज वेल एज देखेंगे तो ऑल रग्स are frame भी क्या हो जा रहा है, ट्रू हो जा रहा है। यानी कि एक ऐसा पॉसिबल स्ट्रक्चर बनाया जा सकता था। हालांकि हमें बनाना नहीं होता है, केवल पॉसिबिलिटी के केस को समझने के लिए कि क्यों हम इसको ट्रू करते हैं पॉसिबिलिटी के केस में, ये आप यहाँ पे समझ सकते हैं क्योंकि इसका एक पॉसिबल स्ट्रक्चर बनाया जा सकता है। चलिए बात कर लेते हैं अगले पूछे गए प्रश्न की। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ चुका है। फटाफट से सभी लोगों को क्या करना है, पहले स्ट्रक्चर बनाना है, फिर उसके बाद conclusion बताना है कि कौन सा वाला फॉलो कर रहा है और कौन सा वाला नहीं। तो ऑल कंप्यूटर्स are laptops, सारे के सारे कंप्यूटर्स क्या हैं, लैपटॉप्स हैं। फिर हम बात करें तो all hard disk are pen drive, सारे के सारे हार्ड डिस्क पेन ड्राइव हैं, तो अभी इसको स्किप करेंगे। फिर यहाँ पे दिया नो पेन ड्राइव कीबोर्ड, इसको भी स्किप करेंगे। No computer is hard disk, कोई भी कंप्यूटर क्या नहीं है, हार्ड डिस्क नहीं है। ठीक है, फिर हम बात करें तो all hard disk are pen drives, सारे के सारे हार्ड डिस्क क्या है, पेन ड्राइव्स हैं।
और फिर यहाँ पे दिया है no pen drive is a keyboard, कोई भी पेन ड्राइव क्या नहीं, कीबोर्ड नहीं है। यहाँ पे आपको पॉसिबल स्ट्रक्चर बनाने में और समझने में थोड़ा सा मजा आने वाला है क्योंकि ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड होने वाला है, ठीक है। चलिए पॉसिबल स्ट्रक्चर केवल, बाकी क्वेश्चन आप आसानी से यहाँ पे बना सकते हैं बिना किसी कठिनाई के। Some pen drives are not laptop, यानी कि अगर हम बात करें पेन ड्राइव का कुछ हिस्सा लैपटॉप का पार्ट नहीं है, तो मैंने कहा झगड़ा किससे है, तो झगड़ा है छोटे मेंबर से। तो जब झगड़ा छोटे मेंबर से है तो अगर हम बात करें तो पूरा का पूरा pen drive as well as आपका हार्ड डिस्क किसका, लैपटॉप का पार्ट हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता। केवल आप इसको देखिए, झगड़ा किससे है, छोटे मेंबर से, तो बड़ा मेंबर जो है यानी कि ये जो बाकी बड़ा मेंबर है उसमें ये वाला पार्ट आपका पूरा का पूरा आसानी से पार्टिसिपेट कर सकता है, इसका पार्ट हो सकता है, यानी कि इसको हम क्या बोलेंगे, can't say. No keyboard is a computer, कोई भी कीबोर्ड कंप्यूटर नहीं है। तो कीबोर्ड का झगड़ा किससे है, कीबोर्ड का झगड़ा है पेन ड्राइव से। कीबोर्ड का झगड़ा अगर पेन ड्राइव से तो ऑब्वियस सी बात है कीबोर्ड पूरा का पूरा पार्ट कीबोर्ड का जो है वो लैपटॉप भी हो सकता है, वो कंप्यूटर का पार्ट भी हो सकता है, एज वेल एज कंप्यूटर और लैपटॉप का पार्ट जो है वो कीबोर्ड का हिस्सा भी हो सकते हैं। इनका पॉसिबल स्ट्रक्चर भी बनाया जा सकता है। पॉसिबल स्ट्रक्चर आपको बनाना है, ठीक है। पॉसिबल स्ट्रक्चर यहाँ से बनाते चलोगे तो आगे पॉसिबिलिटी पर बेस्ड क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे जो कि SSC के एग्जाम में पूछे गए हैं। और कहीं किसी पॉसिबल स्ट्रक्चर में कोई भी डाउट आता है तो टेलीग्राम का जो ग्रुप है वहां पे आप हमारे साथ में डिस्कस कर सकते हैं, ठीक है। No hard disk is a laptop, कोई भी हार्ड डिस्क जो है वो लैपटॉप नहीं है। यानी कि अगर हम बात करें हार्ड डिस्क की तो हार्ड डिस्क का झगड़ा किसके साथ में है, छोटे मेंबर के साथ में। तो मैंने कहा कि पूरा का पूरा pen drive as well as आपका हार्ड डिस्क लैपटॉप का पार्ट हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है, यानी कि ये भी क्या हो जाएगा आपका कांट से। और लास्ट वन अगर हम बात करें तो all pen drives are not keyboard, यानी कि ऑल not और नो के बीच का भी अंतर मैं आपको समझाऊंगा आगे जब हम लोग और धीरे धीरे लेवल अप करेंगे, ठीक है। तो कई बार आपके क्या करते हैं, कॉन्ट्राडिक्ट करते हैं स्टेटमेंट ऑल not के साथ में, तो क्या रीज़न है, क्यों उसको हम अलग वे में कंसीडर करेंगे, सब चीज़ को हम लोग रीज़न के साथ में समझेंगे। तो यहाँ पे अगर हम बात करें all pen drives are not keyboards, तो यानी कि अगर हम पेन ड्राइव्स की बात करें तो ऑब्वियस सी बात है कोई भी पेन ड्राइव जो है वो कीबोर्ड का हिस्सा नहीं, यानी कि नो, यहाँ पे अगर हम बात करें पेन ड्राइव इस कीबोर्ड, तो नो पेन ड्राइव इस कीबोर्ड, और यहाँ पे एक ही बात को ऑल not करके कंसीडर किया गया, और हालांकि आयोग ने भी इसको क्या माना है, ट्रू माना है। ऑल not और नो के बीच यहाँ कोई डिफरेंस नहीं, लेकिन कई जगहों पे आपका ऑल not और नो के बीच में क्या होगा, कॉन्ट्राडिक्शन होगा। तो क्यों होता है इसके बारे में मैं चर्चा करूंगा जब हम लोग और डिटेल में इसको डिस्कस करेंगे, जैसा कि मैंने कहा कि लाइव सेशन में हम लोग जुड़ेंगे, ठीक है। चलिए, तो अभी ऑल not और नो को आप एक ही कंसीडर करेंगे। कोई भी अगर कॉन्ट्राडिक्शन के साथ में क्वेश्चन दिखता है तो आप उसको हमारे साथ शेयर कर सकते हैं, वहाँ पे हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो अगर मैं बात करूँ यहाँ पे क्वेश्चन के आंसर की, तो आंसर क्या हो जाएगा, ओनली conclusion 4 फॉलोज, जो कि आपको ऑप्शन नंबर किसमें दिया है, बी में दिया गया है, ओनली conclusion 4 फॉलोज, ठीक है।
तो अगर मैं बात करूं इसके पॉसिबल स्ट्रक्चर की, तो चलो एक दो पॉसिबल स्ट्रक्चर बना करके देख लेते हैं। जैसे हमने कहा no hard disk is a laptop, कोई भी हार्ड डिस्क आपका लैपटॉप नहीं है, तो पूरा का पूरा हार्ड डिस्क का पार्ट हम लैपटॉप में बना सकते थे। देखो कैसे, ये हो गया आपका लैपटॉप, ये हो गया आपका कंप्यूटर, और पूरा का पूरा हार्ड डिस्क का पार्ट अगर हम लैपटॉप में ले आए, ये हो गया आपका हार्ड डिस्क, कोई भी हार्ड डिस्क आपका कंप्यूटर नहीं है, और पूरा का पूरा हार्ड डिस्क जो है वो आपका क्या है, पेन ड्राइव है, ये हो गया आपका पेन ड्राइव, और कोई भी आपका पेन ड्राइव क्या नहीं है, कीबोर्ड नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पे अगर आप स्टेटमेंट पढ़ेंगे तो ऑल कंप्यूटर्स are laptop आपका एग्जिस्ट कर रहा है, all hard disk are pen drive, सारे के सारे हार्ड डिस्क पेन ड्राइव है आपका एग्जिस्ट कर रहा है। No pen drive is a keyboard, कोई भी पेन ड्राइव कीबोर्ड नहीं एग्जिस्ट कर रहा है। No computer is hard disk, कोई भी कंप्यूटर हार्ड डिस्क नहीं एग्जिस्ट कर रहा है। तो ये हो गई बात किसके, पॉसिबल स्ट्रक्चर्स की, कि आप अलग अलग तरीके से बना सकते हैं। पॉसिबल स्ट्रक्चर क्यों हम बनाना सीख रहे हैं, क्योंकि यही अगर आपका conclusion पूछ लेता है यहाँ पे, जैसे इस वाले conclusion की बात करें, no hard disk is a laptop दिया गया, यहाँ पे अगर आपसे पूछ लेता all hard disk being laptop is a possibility, तो वहां पे आपको अगर पॉसिबल स्ट्रक्चर बनाना नहीं आता है, पॉसिबल स्ट्रक्चर अगर आपके दिमाग में नहीं बन पा रहा, तो आप उन क्वेश्चंस को करेक्ट नहीं कर पाएंगे, और जो कि आपके एग्जाम में पूछे भी गए हैं। तो बस यही एक रीजन है कि हम यहाँ पे पॉसिबल स्ट्रक्चर्स को भी डिस्कस करते हुए आगे बढ़ रहे हैं। चलिए बात कर लेते हैं यहाँ पे अगले पूछे गए प्रश्न की। अगले यदि मैं यहाँ पे क्वेश्चन की बात करूं तो बोला है कोई भी बैंक कार्यालय नहीं, यानी कि no bank is an office. आगे की बात करें तो ऑल ऑफिसेज are stall, सारे के सारे ऑफिसेज क्या हैं, स्टॉल हैं। conclusion की बात करें तो नो बैंक is stall, यानी कि झगड़ा किससे है, छोटे मेंबर से, तो बड़े वाले मेंबर का पार्ट हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता, तो हम क्या बोलेंगे, can't say. No stall is bank, कोई भी स्टॉल बैंक नहीं, यानी कि इस हिस्से को छोड़ दे तो इसके अलावा जो रिमेनिंग पार्ट है स्टॉल का वो बैंक का हिस्सा हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता, तो इसको भी हम क्या बोलेंगे, कांट से। फिर अगर हम बात करें यहाँ पे सम स्टॉल्स are offices, कुछ स्टॉल का हिस्सा क्या ऑफिस है, तो ये बिल्कुल आप यहाँ पे क्लियरली देख सकते हैं, तो ये हो जाएगा आपका ट्रू। फिर आपसे पूछा गया all the stalls are offices, सारे के सारे स्टॉल्स क्या है, ऑफिसेस का पार्ट है, तो हम क्या बोलेंगे, कांट से। क्यों? क्योंकि जब बड़े सर्कल से छोटे सर्कल की ओर जाओगे तो सम तो हो जाएगा ट्रू, लेकिन ऑल हो जाएगा आपका कांट से। आंसर की बात करें तो आंसर हो जाएगा ओनली conclusion 3 फॉलोज, यानी कि ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। बढ़ते हैं हम लोग यहाँ पे अगले क्वेश्चन की ओर, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करें तो बोला है ऑल डांसर्स are talented.
सारे के सारे डांसर्स क्या हैं, टैलेंटेड हैं। फिर आपसे बोला है सम गर्ल्स are dancers, कुछ गर्ल्स क्या है, डांसर्स हैं। तो अगर हम बात करें यहाँ पे conclusion की तो बोला जा रहा है सम गर्ल्स are talented, तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ पे ये आपको ट्रू देखने को मिल रहा है, यानी कि गर्ल्स अगर डांसर्स का पार्ट है और पूरे के पूरे डांसर्स अगर टैलेंटेड हैं तो ऑब्वियस सी बात है कुछ गर्ल्स भी क्या होंगी, टैलेंटेड होंगी, यानी कि टैलेंटेड का पार्ट होंगी। ऑल टैलेंटेड are girls, पूरे के पूरे टैलेंटेड क्या है, गर्ल्स है, तो हम इसको क्या बोलेंगे, कांट से, यानी कि सम का तो यहाँ पे पार्ट आपको दिखाई दे रहा है, लेकिन ऑल की अगर हम बात करें तो पॉसिबिलिटी होगी। पॉसिबिलिटी की अगर हम बात करें तो पॉसिबल स्ट्रक्चर चलो यहाँ पे भी बना के देख लेते हैं। पूरे के पूरे टैलेंटेड को हम लोग बना लेते हैं यहाँ पे, ये हो गई गर्ल्स, ये हो गए आपके डांसर्स और ये हो गए आपके टैलेंटेड। तो अगर हम बात करें यहाँ conclusion की तो all dancers are talented exist कर रहा है, some girls are dancers exist कर रहा है, कुछ गर्ल्स क्या है, डांसर्स हैं, ठीक है। तो इस तरीके से पॉसिबल स्ट्रक्चर इसका बनाया जा सकता है, तो इसलिए हम क्या बोलते हैं, कांट से। यानी कि अगर यहाँ पे आपसे बोला जाता all talented being girl is a possibility, तो ये क्या हो जाता है आपका, ट्रू हो जाता है, यानी कि सभी टैलेंटेड के लड़की होने की संभावना है, तो ये बात क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। यहाँ पे अगर हम बात करें ऑल गर्ल्स are talented, यानी एक बार आपसे पूछा है ऑल टैलेंटेड are girls, तो जिस प्रकार टैलेंटेड के गर्ल्स होने की संभावना है उसी प्रकार यहाँ पे गर्ल्स के भी टैलेंटेड होने की संभावना है, लेकिन हम बात करें संभावना की, यहाँ पे बोला जा रहा है तो ये क्या हो जाएगा, कांड से। जब हम संभावना की बात करेंगे संभावना शब्द जुड़ जाएगा तो यही बात क्या हो जाएगी आपकी, सत्य हो जाएगी। और मैंने कहा कोई आपसे पूछे मेल हो कि फीमेल, तो ये मत कह देना कि कांड से, ठीक है, इस स्थिति में मत पहुंच जाना कांड से पढ़ते पढ़ते। हो क्या रहा है भाई, चलो तो आंसर की बात करें तो क्या हो जाएगा, ओनली conclusion वन फॉलोज, यानी कि option number C will be the right answer for the given question. Question की अगले अगर मैं क्वेश्चन की बात करूं, नो गेस्ट is trained, कोई भी गेस्ट क्या नहीं है, ट्रेंड नहीं है, तो ये हो गया आपका गेस्ट और ये हो गया आपका trained. All trained are employees, सारे के सारे जो ट्रेंड हैं वो क्या है, एम्प्लॉइज हैं, तो ये हो गया आपका एम्प्लॉय। और सम एम्प्लॉइज are tall, कुछ एम्प्लॉय क्या है, टॉल है, तो ये हो गया आपका ट्रेंड और ये हो गया आपका टॉल, कंफ्यूज नहीं होना है। बात कर लेते हैं यहाँ पे conclusion की। conclusion की अगर मैं बात करूं तो सम टॉल are trend, कुछ टॉल क्या है, ट्रेंड है, तो हम क्या बोलेंगे, कांट से। क्यों? क्योंकि टॉल और ट्रेंड का रिलेशन यहाँ पे डायरेक्ट नहीं दिया गया, यानी कि इनके बीच में एक पॉसिबल रिलेशन बनेगा। सम एम्प्लॉइज are trend, कुछ एम्प्लॉइज क्या है, ट्रेंड है, तो ऑब्वियस सी बात है ये बात क्या है, सही है। फिर आपको दिया गया नो टॉल is guest, कोई भी टॉल गेस्ट नहीं, तो ये क्या हो जाएगा, कांट से। बात करें अगर आंसर की तो आंसर आपका बनेगा only conclusion two, only conclusion two follows, यानी कि option number A will be the right answer for the given question. बात कर लेते हैं यहाँ पे अगले पूछे गए प्रश्न की।
चलिए अगला जो क्वेश्चन है वो आपका पॉसिबिलिटी पर बेस्ड क्वेश्चन है, यानी कि सभी कटोरियां बर्तन नहीं हो सकती। यहाँ पे सकती, सकता इस प्रकार के आपको वर्ड देखने को मिल रहे हैं, can be और पॉसिबल। तो यहाँ पे पॉसिबिलिटी जो अभी तक हम लोग मेहनत करते आ रहे थे उसकी जरूरत हमें यहाँ पे पड़ेगी, ठीक है। तो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ स्टेटमेंट की तो सम बाउल्स are cups, कुछ बाउल्स क्या हैं, कप्स हैं। फिर बोला जा रहा है ऑल कप्स are glasses, सारे के सारे कप्स क्या हैं, ग्लासेस हैं। और यहाँ पे बोला जा रहा है ऑल प्लेट्स are utensils, अच्छा यहाँ पे सम ग्लासेस are plates, कुछ ग्लासेस क्या है, प्लेट्स हैं, और ऑल प्लेट्स are utensils, यानी कि सारे के सारे प्लेट्स क्या हैं, यूटेंसिल्स हैं, ठीक है। ये हो गया हमारा स्ट्रक्चर। अब हम बात करेंगे conclusion की, तो all bowls can not be utensils, सारे के सारे जो बाउल्स हैं वो यूटेंसिल्स का पार्ट नहीं हो सकते। तो क्या इसका पॉसिबल स्ट्रक्चर बना पाना संभव नहीं है? तो बिल्कुल इसका पॉसिबल स्ट्रक्चर बना पाना संभव है, इसलिए ये बात क्या हो जाएगी, गलत हो जाएगी। अगर संभावना बनती है, यहाँ can not लिखा तो यानी कि ये बात क्या हो जाएगी, गलत हो जाएगी। पॉसिबल स्ट्रक्चर भी मैं आप लोगों को यहाँ पे बना करके दिखाऊंगा। अगले conclusion की बात करें तो all glasses can not be utensils, यानी कि पूरे के पूरे ग्लासेस यूटेंसिल्स का पार्ट नहीं हो सकते, तो ये बात भी क्या है, गलत है, यानी कि इसकी भी संभावना बनती है, इसका भी पॉसिबल स्ट्रक्चर बनाया जा सकता है। तो आंसर क्या हो जाएगा, neither conclusion 1 nor conclusion 2 follows. तो अभी तक जो हम लोगों ने पॉसिबिलिटी के केसेस पढ़े, जो पॉसिबल स्ट्रक्चर हम लोग बनाते चले, तो उसका सीधा सा बेनिफिट आपको यहाँ पे मिलने वाला है। अगर हम बात करें इसके पॉसिबल स्ट्रक्चर की, तो एक conclusion के लिए मैं यहाँ पे पॉसिबल स्ट्रक्चर आपको बना करके दिखा देता हूँ, यानी कि all bowls can not be utensils, यानी कि अगर हम सारे के सारे बाउल्स को यूटेंसिल्स का पार्ट बना पाते हैं, एज वेल एज आपका स्टेटमेंट भी क्या करता है, एग्जिस्ट करता है, यानी कि ये बात फिर क्या हो जाएगी, गलत हो जाएगी, क्योंकि ये बोल रहा है इसकी संभावना भी नहीं है। तो चलिए बनाते हैं फटाफट से सारे के सारे बाउल्स को केवल क्या करना है, यूटेंसिल्स का पार्ट बनाना है। तो इसी में मैं बना देता हूँ, करना कुछ नहीं, बस इसको रिमूव करना है। सारे के सारे प्लेट्स क्या थे, यूटेंसिल्स थे, ठीक है। तो हम ले चलते हैं इसको इसमें, ये हो जाएगा आपका यूटेंसिल्स, और सम ग्लासेस are plates, कुछ ग्लासेस जो थे वो प्लेट थे, तो ग्लास का कुछ हिस्सा ले आते हैं हम कहाँ पे, शिट, ग्लास का कुछ हिस्सा हम ले आते हैं कहाँ पे, प्लेट में, और पूरे के पूरे प्लेट को हम, गड़बड़ हो गया, चलिए इसको मैं फ्रेश डायग्राम बना देता हूँ।
ये हो जाएगा आपका यूटेंसिल्स और ये हो जाएगा आपका प्लेट। यानी कि अगर हम बात करें यहाँ पे स्टेटमेंट की तो सम बाउल्स are cups, कुछ बाउल्स क्या है कप्स एग्जिस्ट कर रहा है। ऑल कप्स are glasses, सारे के सारे कप्स क्या है ग्लासेस हैं, एग्जिस्ट कर रहा है। सम ग्लासेस are plates, कुछ ग्लासेस क्या है प्लेट्स हैं, एग्जिस्ट कर रहा है। फिर यहाँ पे बोला जा रहा है ऑल प्लेट्स are utensils, पूरे के पूरे प्लेट जो है वो यूटेंसिल्स का पार्ट है, यह भी एग्जिस्ट कर रहा है। साथ ही साथ अगर हम बात करें यहाँ पे बोला गया था all bowls can not be utensils, तो देखो पूरे के पूरे बाउल यूटेंसिल्स बनाए जा सकते हैं, यानी इनकी पॉसिबिलिटी, इसलिए ये क्या हो जाएगा डेफिनेटली फॉल्स हो जाएगा। यानी कि आंसर की बात करें दूसरे वाले के लिए भी आप बना करके जरूर देखिएगा। आंसर की बात करें तो क्या हो जाएगा, neither conclusion 1 nor conclusion 2 follows. बात कर लेते हैं यहाँ पे अगले पूछे गए प्रश्न की। चलिए फटाफट से स्ट्रक्चर बनाते हैं। स्ट्रक्चर की बात करें तो बोला गया all dustbins are plastic items, all dustbins are plastic items. फिर आपसे बोला गया no plastic item is stone, कोई भी प्लास्टिक आइटम आपका स्टोन नहीं है। फिर आपसे बोला गया ऑल वुड are stone, सारे के सारे जो वुड हैं वो क्या है स्टोन का पार्ट है, यानी कि डब्ल्यू जो है वो स्टोन का पार्ट है। conclusion की बात करें तो बोला जा रहा है no dustbin is a wood, क्योंकि झगड़ा किससे है बड़े मेंबर से, तो ऑब्वियस सी बात है छोटे मेंबर एक दूसरे का पार्ट नहीं हो सकते, यानी कि बात क्या है बिल्कुल सही है। अगली अगर हम बात करें तो no plastic item is wood, कोई भी प्लास्टिक आइटम वुड नहीं है, तो झगड़ा किससे है बड़े मेंबर से है, यानी कि अगर बात करें प्लास्टिक आइटम ही आपका क्या है बड़ा मेंबर है, और यहाँ भी स्टोन क्या है बड़ा मेंबर, यानी कि कोई भी प्लास्टिक आइटम वुड नहीं, ये बात भी क्या है बिल्कुल सही है। क्यों? क्योंकि प्लास्टिक आइटम को वुड होने के लिए पहले स्टोन का पार्ट होना पड़ेगा, जो कि पॉसिबल नहीं है। सम वुड में भी डस्टबिन, यानी कि अगर हम वुड की बात करें तो वुड डस्टबिन हो सकता है, तो ऐसा पॉसिबल नहीं है। क्यों? क्योंकि पहली चीज तो वुड को डस्टबिन होने के लिए क्या होना पड़ेगा प्लास्टिक आइटम का पार्ट होना पड़ेगा, और वुड हमें पता है कि प्लास्टिक आइटम का पार्ट नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि यहाँ पे जो फैमिली का बड़ा मेंबर है वुड के साथ यानी कि स्टोन, इसका झगड़ा किसके साथ में है प्लास्टिक आइटम्स के साथ में है, यानी कि सम वुड में भी पॉसिबिलिटी की बात कर रहा है, तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो इसकी संभावना भी नहीं बनेगी, इसलिए हम इसको क्या बोलेंगे ये बात आपकी गलत है, इसकी पॉसिबिलिटी भी नहीं बनाई जा सकती। आंसर की बात करें तो ओनली conclusion 1 एंड 2 फॉलोज, यानी कि ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। तो आपने देखा कि पॉसिबिलिटी वाले क्वेश्चंस भी अगर आपको पॉसिबल स्ट्रक्चर बनाना आता है, आपको बेसिक्स बिल्कुल क्लियर है, तो आप पॉसिबिलिटी वाले क्वेश्चंस को भी आसानी से बना सकते हैं। और बात करें इसके बाद, तो इसके बाद हम लोग जब बात करेंगे आइदर केस की, तो वहां पे भी आपको ये जो पॉसिबिलिटी है काफी हेल्प करने वाला आइदर केस को समझने में। चलिए बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। सम मैट्स are carpets, कुछ मैट्स क्या हैं कारपेट्स हैं। आगे की बात करें तो सम कारपेट्स are blankets, कुछ कारपेट्स क्या हैं ब्लैंकेट्स हैं। नो ब्लैंकेट is quit, चलिए बात कर लेते हैं conclusion की। तो नो क्विल्ट is carpet, कोई भी क्विल्ट कारपेट का पार्ट नहीं है, तो हम इसको बोलेंगे कांट से। क्यों? क्योंकि पूरे के पूरे क्विल्ट को हम कारपेट का पार्ट बना सकते हैं, तो ये हो जाएगा आपका can't say. No blanket is a mat, कोई भी ब्लैंकेट मैट नहीं, तो पूरा का पूरा ब्लैंकेट मैट का पार्ट हो सकता है। Some A are B some B are C में इसको हम लोगों ने क्लियरली देखा था, तो इसको भी हम बोलेंगे कांट से। क्यों? क्योंकि हम बोल रहे हैं हो सकता है, ऐसा जरूरी नहीं है। सम कारपेट्स are mats, कुछ कारपेट क्या है, मैट है, तो ये आपको क्लियरली दिया हुआ है। तो आंसर की अगर बात करें तो ओनली conclusion 3 फॉलोज, यानी कि ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। क्लियर? तो ये था आज का सेशन हमारा सिलॉग्स पर बेस्ड। इसके बाद की अगर हम बात करें तो इसके बाद हम लोग सिलॉग्स में आइदर केस को समझेंगे, साथ ही साथ ओनली अ फ्यू वाले क्वेश्चंस को भी हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे, जिससे इन केस अगर आपके एग्जाम में ऐसे प्रश्न पूछे जाते हैं तो आप उन क्वेश्चंस को सही सही करके तथा आसानी से बना करके आए, और जिस एम के लिए आप यहाँ पे हमसे जुड़े हैं वो एम आप क्या कर पाए, पूरा कर पाए या अचीव कर पाए। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में। Thank you.